Smoking is injurious to health. It causes cancer. Consuming alcohol is injurious to health.
Deepak, शादी के बाद तुम मुझसे इतना ही प्यार करोगे ना जैसे अब करते हो?
अचानक ऐसी बातें क्यों कर रही हो? तुम तो जानती हो संजना, एक दिन तुमसे नहीं मिलता हूं तो मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लगता, सच में।
हम्म, क्या कर रहे हो? कोई देख लेगा।
कैसे देख लेगा? हम तो पेड़ के पीछे बैठे हैं।
अरे पेड़ तो हमारे पीछे है, चारों तरफ तो खाली है, है ना? ये घर की चार दीवारी नहीं है जनाब, ये सब रहने दो शादी के बाद के लिए।
प्यार क्या आम का अचार है जिसे धूप में सुखाकर डिब्बे में रखकर बाद में आराम से खाऊंगा? मुझे अभी तुमसे प्यार करने का मन कर रहा है और करूंगा, सबके सामने करूंगा, ठीक ऐसे।
बदमाश। <laughs> इतनी भी जल्दी क्या है, पहले एग्जाम खत्म होने दो, दोनों के घर वाले तैयार हैं, उसके बाद शादी होगी धूमधाम से, हनीमून मनाएंगे जमकर और परिवार बसाएंगे दिल से।
हाँ, तब तक दोनों हो जाएंगे बुढ़े। <laughs>
तुम्हारी बेटी अगर अभी तक घर नहीं लौटी है तो फिर मेरा बेटा कैसे लौटेगा बोलो? कॉलेज के बाद दोनों कहीं अकेले में बैठकर अपने भविष्य के बारे में सोच विचार करेंगे, उसके बाद तो घर आएंगे।
अच्छा कमला, ये लोग रोज रोज क्या बातें करते हैं बताओ तो? भविष्य की चिंता तो हम लोग भी करते थे, लेकिन शादी के बाद ये लोग पहले क्यों कर लेते हैं?
ये सब आजकल के बच्चों का फैशन है।
<laughs> ठीक कहा। आह रिया, क्या हो रहा है?
क्या हुआ मीनाक्षी, किसे डांट रही हो?
अरे रिया को, ओ तुम्हें बताया नहीं, मेरे देवर की बेटी कल ही तो बॉम्बे से हमारे यहाँ कुछ दिन के लिए घूमने आई है। एकदम बम्बैया, तुमने तो उसे देखा भी है। हर वक्त कान में वॉकमैन लगाकर टेढ़ा मेढ़ा होकर नाचती रहती है। गाना तो सुन नहीं सकती, बस नाचते हुए ही देखती हूँ।
ये भी आजकल का फैशन है।
ए रिया, क्या सुनकर इतना नाच रही है?
साजन साजन।
क्या हुआ मीनाक्षी, रिया कौन सा गाना सुन रही है?
अरे वही साजन साजन।
ओ, इसका मतलब वो वाला गाना जो गाना कैसेट की दुकान में और माइक में दिन रात बजता है। अरे वो गाना, देखा है पहली बार साजन की आंखों में प्यार।
इसका मतलब क्या है कमला?
अरे वही, साजन की आंखों में पता नहीं प्रेमिका ने पहली बार क्या क्या देखा।
<laughs> गुलर का फूल देख लिया शायद। <laughs>
सही कहा है, यही होगा। पता नहीं कौन सी मिठास है इस गाने में। अच्छा हाँ, तुम्हारे पतिदेव आ गए हैं?
नहीं नहीं, अभी तक नहीं आया है, ट्रैफिक जाम में फंसे होंगे।
कमला, कमला, अरे कहाँ हो तुम?
आती हूँ।
देखो कौन आया है, हमारे होने वाले समधी धीरज त्रिपाठी।
अरे आइए आइए, अभी अभी मीनाक्षी से ही बात हो रही थी। मैंने पूछा आप लौटे हैं कि नहीं, तो कहा नहीं, शायद ट्रैफिक जाम में अटक गए हैं।
बिल्कुल सही। अचानक मैंने देखा मेरी गाड़ी के पास सुभाष की गाड़ी है, बस जबरदस्ती मुझे यहां ले आया।
अगर जबरदस्ती नहीं लाता तो तुम ऐसे नहीं आते भाई।
हम्म,
तू सारा लड़की का बाप है, तुझे तो हमेशा लड़के के बाप के सामने हाथ जोड़कर खड़ा रहना
अच्छा
आह,
चाहिए, तभी तो तेरी बेटी को अपने घर की बहू बनाऊंगा।
अच्छा।
कुछ भी कहते हो, जबरदस्ती क्यों लाएंगे?
नहीं मैडम नहीं, सुभाष ने ठीक ही कहा है।
हाँ।
लेकिन सर, मेरी बेटी को जबरदस्ती लाने की जरूरत नहीं है। जहां तक मुझे पता है तुम्हारा बेटा मेरी बेटी के पीछे दिन भर घूमता है।
ऐसी बात है क्या?
जी हाँ, इन्होंने सही कहा है।
जी
हाँ,
Deepak ही संजना के पीछे घूमता रहता है, इसलिए आपको ही इनके सामने हाथ जोड़कर खड़ा रहना चाहिए ताकि ये अपनी बेटी के साथ हमारे बेटे की शादी करवाएं।
क्या?
सुना,
इम्पॉसिबल। मेरा बेटा इतना लफंगा नहीं है कि संजना के पीछे दिन भर घूमता रहेगा। After all he is my son. <laughs> मेरा बेटा है।
हाँ, इसीलिए तो।
हाँ, मतलब ये रहा, आ गया। ए रास्कल, इधर आ, क्विक,
ये क्या कर रहे हो, ऐसे क्यों बोल रहे हो?
जल्दी इधर आ।
आओ बेटा आओ।
ए, सुना है तू संजना के पीछे दिन भर घूमता रहता है?
हाँ डैड,
What? मतलब?
मतलब घूमता हूँ, शादी के बाद तो घूमना ही होगा ना डैड।
हम्म
आ, हाँ आप लोग भी तो यही करते थे ना, देखा है ना, इसलिए मैं भी शादी से पहले होने वाली बीवी के पीछे घूम रहा हूँ, पटा के रख रहा हूँ ताकि बाद में प्रॉब्लम ना हो।
<laughs> हम्म हम्म
अरे रास्कल।
अरे तो जा तो।
अ, अ, अ,
<laughs> उसकी बात सुनी? आजकल के बच्चे भी ना एकदम <laughs> एटम बम।
और होंगे भी क्यों नहीं, अभी मैंने जो कहा कि इसका बेटा है देखना पड़ेगा, तो शादी से पहले तुम भी मेरे पीछे कुछ कम नहीं घुमा करते थे, अभी भी घूम रहे हो, मुझे खुश रखते हो।
हाँ हाँ हाँ। हम्म,
ठीक कहा आपने।
खुश रखने के अलावा कोई उपाय है मैडम? औरत का मतलब ही है माँ काली, हमेशा हाथ में अस्त्र, कब किसकी गर्दन कट जाएगी पता नहीं। <laughs>
अरे ये क्या क्या कर रही है तू?
हम्म।
ये सब क्या है? बॉलीवुड आर्टिस्ट की फोटो क्यों लगा रही है?
<laughs> ये लोग हैं मेरे डार्लिंग my dear Raja.
मेरे डार्लिंग, मेरे राजा, इसका मतलब?
अच्छा, तेरी टॉलीवुड फिल्मों में ऐसा कोई हीरो दिखा सकती है? संजय दत्त, सलमान खान, आमिर खान जैसा दिखा सकती है?
हाँ, फिल्मों की क्या बात कर रही है? ऐसे लड़के तो हमारे शहर की अली गली में घूम रहे हैं।
हाँ,
किसी भी चाय की दुकान में, मोहल्ले के नाके में सुबह शाम दिख जाएंगे तुझे।
चल झूठी। चार दिन हो गए मुझे यहाँ आए, एक भी ऐसा नहीं मिला, समझी?
ये तेरी आंखों की प्रॉब्लम है, देख ले, जॉन्डिस तो नहीं हो गया? ट्रीटमेंट करवा ले। मेरा Deepak ही तो कितना हैंडसम है, ये देख।
हम्म, ठीक है, लेकिन इसके सामने कुछ भी नहीं।
तितलियां क्यों छू कर जाती है, गुलाब जब महकता है।
हाँ, तू यही कर, रात दिन बस उसकी फोटो को चूमती रहे और वही घिसे पिटे गाने गाती रहे। प्यार में ना एकदम पागल हो गई है, समझी?
इसका मतलब तूने ऐसा क्यों कहा?
अरे यार, प्यार कर रही है वो भी ऐसे टॉलीवुड की हीरोइनों की तरह, कोई रोमांस नहीं, कोई एक्साइटमेंट नहीं, that boring.
देख, ये सब प्यार रोमांस ना दिल की बात है, बाहर से नहीं दिखता है।
अच्छा, लेकिन एक थ्रिल तो रहेगा, एकदम दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे कि राज और सिमरन की तरह।
हम्म, वो कैसा है बता?
साजन, जा जा तू साजन मूवी देख कर आ, आज फिर से देखी, ये लेके पांच बार देख ली। इससे पहले आशिकी तीन बार, मैंने प्यार किया सात बार, कयामत से कयामत तक चार बार। सभी super super hit love story. क्या अमेजिंग लव स्टोरीज है, हर एक मूवी में क्या एक्साइटमेंट है, क्या रोमांस है, देखने बैठ जाओ तो उठने का मन ना करे। प्यार के लिए संघर्ष, मारा मारी, लड़ाई झगड़े, हीरो हीरोइन के लिए कूली का काम कर रहा है, मैंने प्यार किया, हीरो हीरोइन के लिए कुर्बानियां दे रहा है, साजन।
ठेंगा, मैंने साजन देखी है, पर तेरी तरह पांच बार नहीं देखी, एक ही बार। संजय दत्त ने सलमान के लिए माधुरी को कुर्बान कर दिया और माधुरी ने भी सलमान को अपने सपनों का कवि समझकर जमकर प्यार किया।
हम्म,
उसके बाद जब उसे पता चला कि सलमान फॉल्स और संजय ही असली कवि है, तब वो सलमान को छोड़कर संजय के पास वापस चली गई। अब जब सलमान और संजय दोनों एक ही घर में रहेंगे, तब सलमान अपनी उस प्रेमिका को भाभी कहेगा। छी, ऐसा होता है कभी? ये सब बॉलीवुड में ही ठीक है, टॉलीवुड में नहीं। यहाँ का कोई लड़का अपनी प्रेमिका को भाभी कहेगा? इम्पॉसिबल।
ओके यार ओके, ठीक है, पर तूने सिर्फ इतना ही देखा और बाकी की पूरी मूवी में एक्साइटमेंट, टेंशन, वो सब तुम्हारे प्यार में है ये सब। जैसे वो टॉलीवुड फिल्मों का हीरो और ये हीरोइन, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, तुम्हारे बिना जी नहीं सकता। अरे बाबा, पहले देखो तो कितने दिन चलता है, उसके बाद गाना। देखा है पहली बार साजन की आंखों में प्यार।
हम्म, तेरा आइडिया वैसे बुरा नहीं है, एक बार ट्राई करके देख सकती हूँ, लेकिन क्या करूँ बोल तो?
तो फिर वही जो बताया, एक टेंशन क्रिएट करना पड़ेगा। Deepak तेरे लिए पागल है कि नहीं ये तुझे पता करना होगा, और अगर पागल हुआ तो फिर मैंने प्यार किया कि भाग्यश्री की तरह तू गा लेना।
ये पगला है समझाने से समझे ना।
या सुपर्ब।
इसका मतलब हमारी टॉलीवुड लव स्टोरी को बॉलीवुड लव स्टोरी बनानी पड़ेगी, है ना?
एग्जैक्टली।
लेकिन कैसे करूं? मुझे भी ये सब सिखा दे। तू तो बॉम्बे में रहती है, कितनी सारी मूवीज देखती है, कितना जानती है तू इस बारे में।
हम्म, तेरी इस टॉलीवुड वाली प्रेम कहानी में मैं एक बॉलीवुड मूवी का आइडिया डालती हूँ। अच्छा, तेरे कॉलेज में ऐसा कोई लड़का है जिसे Deepak एकदम पसंद नहीं करता?
हाँ है, टोटा चौधरी।
टोटा बंदूक बंदूक चलाता है क्या?
नहीं नहीं, बंदूक बंदूक नहीं चलाता है, पर हॉकी स्टिक, साइकिल की चेन, ये सब चलाता है।
तो फैंटास्टिक फैंटास्टिक, मिल गया। ठीक ऐसा ही लड़का चाहिए था मुझे, एकदम बॉलीवुड फिल्मों के विलन की तरह। सुन, तू कल कॉलेज में टोटा चौधरी के साथ।
आज कॉलेज में क्या पढ़ाई हुई? ठीक है, मैं देखूंगी।
चल चल, टाइम हो गया। हाँ चल, चल। हाँ, ये सुबह का क्लास अटेंड करना पड़ेगा।
गुरु, आज आइसक्रीम खिलानी पड़ेगी।
चल चल खिलाता हूँ। ए, चोकोबार एक निकाल।
हाँ निकाल निकाल।
कल फिल्म देखने जाएंगे।
आज पैसे देंगे तो?
इसका मतलब
पहले का भी बाकी है।
अबे साला, तू मुझसे पैसे मांग रहा है, तेरी इतनी हिम्मत?
गुरु की वजह से ही तू यहाँ धंधा कर पा रहा है, समझा? तुझे गुरु की सेवा करनी चाहिए, फ्री में आइसक्रीम देनी चाहिए, और तू यहाँ पे
चमगादड़ जैसे लटक रहा है, ऊपर से पैसे चाहिए। इस लंगूर की हिम्मत तो देखो।
टोटा, तुमने तो कहा था आइसक्रीम खिलाओगे, क्या हुआ? कब खिलाओगे तुम आइसक्रीम? प्लीज।
एक फेंक दो साले को उधर। ये ले मोटे।
क्या मुझे एक आइसक्रीम मिल सकती है टोटा?
हेलो, हाय, मेरा क्या सौभाग्य है, संजना मुझसे आइसक्रीम मांग रही है।
ओहो, क्यों, मैं नहीं मांग सकती?
जरूर मांग सकती हो, मैं भी तुम्हें खिलाना चाहता हूँ, लेकिन Deepak ने अगर देख लिया तो मुसीबत हो जाएगी।
क्यों, मुसीबत क्यों होगी?
क्योंकि हमारे ग्रुप के साथ तो तुम लोगों की दोस्ती नहीं है।
ग्रुप किस बात की? हम सब एक ही कॉलेज में पढ़ते हैं, हमारा तो एक ही ग्रुप है।
नहीं, वो तो तुम लोग नहीं मानते। तुम लोगों का एक अलग ग्रुप है, अच्छे स्टूडेंट्स का ग्रुप। हम लोग तो स्पॉइल्ड ग्रुप है।
बिल्कुल नहीं, मैं मानती हूँ हम सब एक हैं।
सिर्फ Deepak अलग है।
तुम आइसक्रीम खिलाओगे कि नहीं?
श्योर, देता हूँ।
ये क्या, तुम इनके साथ आइसक्रीम खा रही हो?
What do you mean? हाँ, इनके साथ मतलब हम लोग के साथ आइसक्रीम खाना गलत है क्या?
मैं तुझसे बात नहीं कर रहा टोटा।
लेकिन तू हमें मीन करके बात कर रहा है। हमने तो संजना को आइसक्रीम खाने के लिए नहीं बुलाया।
ये खुद आई है।
इसने खुद टोटा से आइसक्रीम मांगी है।
चलो क्लास में चलो।
तुम जाओ, जब मेरा मन करेगा मैं तब जाऊंगी।
देखा तो संजना, मेरी बात सच होगी कि नहीं?
सच नहीं होगी टोटा, मुझे और एक आइसक्रीम दो, मैं खाऊंगी।
श्योर, एक क्यों दस देता हूँ। कहो तो Deepak के लिए भी एक खरीद दूं। क्या रे Deepak, खाएगा ice cream?
Shut up.
Forget it, पकड़ो।
नहीं, मुझे नहीं खाना, thanks.
चल।
ए Deepak, क्या कर रहा है तू? ऐसे पागलों की तरह क्यों नाच रहा है? ऊपर से इतना तेज म्यूजिक, मोहल्ले वाले तो परेशान हो जाएंगे।
प्लीज मॉम, मेरा मूड एकदम ठीक नहीं है।
अजीब बात है, तेरा मूड ऑफ है इसके लिए तू पूरे मोहल्ले को परेशान करेगा?
कान में रुई डाल के बैठ जाए सब।
क्या बेकार की बातें कर रहा है? संजना के साथ कोई झगड़ा हुआ है?
प्लीज मॉम, मुझे अकेला छोड़ दो।
हेलो, हाँ मैं संजना बोल रही हूँ। क्या मतलब Deepak पागलों की तरह नाच रहा है? लेकिन क्यों? नहीं नहीं, हाँ हमारे बीच तो कुछ नहीं हुआ। एक्चुअली रिया कह रही थी वो मतलब।
हाँ, मैं रिया बोल रही हूँ मासी जी। हाँ, मैंने ही Deepak को डांस प्रैक्टिस करने के लिए कहा था। एक्चुअली उसके कॉलेज में एक डांस कंपटीशन होने वाला है, इसलिए शायद। अच्छा रखती हूँ मौसी जी।
अभी सब गड़बड़ हो जाती। सच में तू इतनी जल्दी नर्वस हो जाती है ना। अभी तो शुरुआत है, एकदम बॉलीवुड सिनेमा की तरह exciting, romantic, thrilling love story होने वाली है तेरी।
भाड़ में गई तेरी लव स्टोरी। हाँ, लव स्टोरी। Deepak उधर पागलों की तरह नाच रहा है,
वही तो चाहिए था। बॉलीवुड फिल्में ऐसी ही होती है। हीरो हीरोइन को जब प्रेम में दुख पहुंचता है तब वो लोग ऐसे ही पागलों की तरह नाचते हैं। तूने चांदनी, लम्हे, इन सब में श्रीदेवी को नहीं देखा?
तब तो मुझे भी नाचना चाहिए।
You are right, तू भी नाचेगी कल, और तेरा वो डांस देख के Deepak और नाचेगा।
मतलब?
सुन, परसों से कॉलेज में समर वेकेशन शुरू हो रही है, हुँ? इसलिए जो करना है हमें कल ही करना होगा, समझी?
मुझे तुम्हारे साथ गाना गाना पड़ेगा, नाचना पड़ेगा, नो प्रॉब्लम, लेकिन क्यों?
एक्चुअली मैं Deepak को जेलस फील करवाना चाहती हूँ।
You mean जलाना चाहती हो?
ठीक कहा तूने। मेरी चचेरी बहन रिया बॉम्बे में रहती है, वो यहाँ आई है, बहुत फिल्में देखती है। उसने कहा इससे प्यार की डेप्थ, मतलब मेरे लिए Deepak का प्यार कितना गहरा है, ये पता चल जाएगा।
आई सी, इसका मतलब है मोहब्बत की अग्नि परीक्षा, वो भी मेरे कंधे पे बंदूक रखकर। Very good.
नहीं नहीं, एक्चुअली ऐसी बात नहीं है।
Don't worry don't worry, हमारे गुरु का कंधा बहुत मजबूत है, इनके कंधे पर बंदूक रख सकती हो।
हाँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
देखो, मैंने तुम लोगों को सब सच सच बता दिया ताकि तुम लोग कुछ गलत न समझो।
गुरु,
हम्म,
ये क्या बात हुई? तुम तो एकदम बलि का बकरा बन गए, एक बॉल में आउट।
वही तो देख रहा हूं। ठीक है, उसकी बहन की बॉलीवुड पिक्चर की आइडिया की तरह मैं शक्ति कपूर बन जाऊंगा, विलेन।
ये क्या, संजना आज भी कॉलेज चली गई? इतने दिन तो मेरे साथ जाती थी, आजकल अचानक अकेले जा रही है।
हम्म, वरना लव स्टोरी जमेगी कैसे?
इसका मतलब?
<laughs> जाइए जाइए कॉलेज जाइए, वहां जाकर सब पता चल जाएगा। अभी वहां जमकर डांस हो रहा होगा। आप अगर गए ना, डिशुम डिशुम मारपीट शुरू हो जाएगी। सेंसर ऑब्जेक्शन करे, ऐसी भी एक दो घटना हो सकती है। सोच के ही मुझे इतना मजा आ रहा है। जाइए जाइए जल्दी जाइए। अब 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 खेल शुरू होगा। मेरे आइडिया से टॉलीवुड में एक सुपर हिट लव स्टोरी पर फिल्म बनेगी।
हो तेरे होंठ गोरी मीठे रसीले, हो तेरे होंठ गोरी मीठे रसीले, हो तेरे होंठ गोरी मीठे रसीले, होठों से रस टपके, चाल है तेरी गोरी कमाल, कमर तेरी मारे झटके।
हो सैया समझ गई मैं तेरी चाल, सैया समझ गई मैं तेरी चाल, रहना दूर मुझसे, फंसूंगी ना जाल में मैं तेरे, रहना तू बच के।
हो तेरे होंठ गोरी मीठे रसीले,
हो सैया समझ गई मैं तेरी चाल।
तू ही है तू ही मेरा प्यार, करता हूँ मैं इकरार।
चाहे तो करे इकरार, नहीं मैं नहीं तैयार।
दिल में बसी तुम यार, धक धक तेरे लिए दिल धड़के। हो तेरे होंठ गोरी मीठे रसीले, हो तेरे होंठ गोरी मीठे रसीले, होठों से रस टपके, चाल है तेरी गोरी कमाल, कमर तेरी मारे झटके।
ओ सैया समझ गई मैं तेरी चाल, सैया समझ गई मैं तेरी चाल।
माना मैंने भी है माना, तू ही है मेरा दीवाना।
तेरे बिन जीना है मुश्किल, दिया मैंने दिया तुझे दिल।
करती हूँ मैं इकरार, रहना दिल में मेरे तू बस के।
हो तेरे होंठ गोरी मीठे रसीले, हो तेरे होंठ गोरी मीठे रसीले, होठों से रस टपके, चाल है तेरी गोरी कमाल, कमर तेरी मारे झटके।
हो सैया समझ गई मैं तेरी चाल, सैया समझ गई मैं तेरी चाल। रहना दूर मुझे से, फंसूंगी ना जाल में मैं तेरे, रहना तू बच के।
हो तेरे होंठ गोरी मीठे रसीले,
हो सैया समझ गई मैं तेरी चाल,
हो तेरे होंठ गोरी मीठे रसीले।
ओ सैया समझ गई मैं तेरी चाल।
चलो बैठो।
Bye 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 bye.
Bye bye
Tata.
Okay okay bye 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 bye.
bye.
जा, तोता मैना तो उड़ गए।
इधर कहाँ लेके जा रहे हो मुझे? तुमने तो कहा था Deepak को जेलस फील करवाने के लिए इधर उधर घूम के कॉलेज लौट जाओगे।
मैंने कहा था क्या? पता नहीं, भूल गया। एक्चुअल में तुम्हारे साथ प्यार का नाटक करते करते ऐसा लग रहा है जैसे सच में तुम्हारे प्यार में पड़ गया हूँ। मेरा मन कर रहा है तुम्हें लेकर कहीं दूर चला जाऊं घूमने के लिए।
Don't be silly, बकवास मत करो।
ठीक ही तो कह रहा हूँ डार्लिंग, तुम्हारी बहन ने तुम्हें बॉलीवुड की फिल्मों की तरह प्यार करने के लिए कहा है, लेकिन उसने ये नहीं बताया कि फिल्मों में विलन भी होते हैं।
शायद नहीं कहा होगा, लेकिन ये मत भूलो कि विलेन हीरो से बहुत मार भी खाता है और पुलिस भी पकड़ के ले जाती है।
हाँ ये तो होता है, लेकिन वहां के हीरो बहुत चालाक होते हैं, स्मार्ट होते हैं, तुम्हारे Deepak की तरह नहीं। ऐसा होता तो वो मेरे पीछे पीछे अब तक आ गया होता, गाड़ी चेज भी करता, लेकिन उसका कोई अता पता ही नहीं है। इसका मतलब मेरे हाथ से तुम्हें कोई नहीं बचा पाएगा।
इसका मतलब?
न्यू टाउन में एक बहुत पुराना भूतिया बंगला है, वहां पर दोस्त लोग मिलकर कभी कभी हम लोग जाते हैं दारू वारू पीने के लिए। आज तुम्हें ले जा रहा हूँ। तुमने मुझे बेवकूफ समझा था ना?
बकवास मत करो टोटा।
चिल्लाओ मत, कोई फायदा नहीं होगा। मुझे तो तुमने मुर्गा बनाया था ना, तो मुर्गे की आवाज तो सुननी पड़ेगी। कुकड़ुकू कुकड़ुकू।
प्लीज टोटा, लौट चलो प्लीज।
बाप रे बाप, पेट्रोल कितना महंगा हो गया है पता भी है? इतनी देर तक पेट्रोल जलाया है क्या मुफ्त में? दिल का अरमान तो मिट जाने दो।
बदमाश जानवर,
तुम चाहे मुझे जो कहना है कहती रहो, मैं तो रुकने वाला नहीं हूं। नाटक मत करो, समझी?
ये तुम कहाँ लेकर आए टोटा?
जहां लाना चाहिए था वहीं लेकर आया हूं। अब मेरे हाथों से तुम्हें कौन बचाएगा?
नहीं! छोड़ो मुझे टोटा, छोड़ो मुझे, छोड़ो मुझे, प्लीज लीव मी। छोड़ो मुझे, छोड़ो मुझे प्लीज, छोड़ो।
टोटा छोड़ो मुझे, मैं भीख मांगती हूँ तुम्हारे सामने।
फिल्मी डायलॉग चाहे जितना भी मारो डार्लिंग, मैं तो रुकने वाला नहीं हूँ।
प्लीज टोटा, प्लीज टोटा, मुझे छोड़ दो प्लीज।
मुझे प्लीज प्लीज कहकर क्या होगा? बुलाओ अपने हीरो को, वो आएगा और तुम्हें बचाएगा। फिल्मी स्टाइल में बोलो, Deepak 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 आओ मुझे बचा लो प्लीज।
टोटा, टोटा प्लीज मुझे छोड़ दो टोटा प्लीज।
ठीक है, तुम नहीं बुलाती हो तो मैं बुलाता हूं। Deepak, Deepak आओ, बचा लो अपनी प्रेमिका को। छुपा कहाँ है? बाहर निकल।
मैं आ गया हूं टोटा।
Deepak, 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 मुझसे गलती हो गई Deepak. रिया की बात सुन के मैं तुम्हें जलाना चाहती थी।
मैं समझ गया था कुछ तो गड़बड़ है, इसीलिए फॉलो किया। म्यूजिक बंद मत करना।
Deepak, Deepak चलो ना, चलते हैं यहाँ से।
Deepak, शायद टोटा मर गया है।
मुझे भी ये लग रहा है। टोटा, टोटा कुछ बोल नहीं रहा ये।
इसका मतलब खून।
हाँ? चलो भागते हैं यहाँ से। हाँ, हाँ, हाँ,
सुनो, तुम ये खून पोंछ लो और धूल भी साफ कर लो ताकि किसी को शक ना हो।
हाँ, हाँ, हम्म, हम्म, चलो। हाँ, हाँ,
क्या हुआ?
हाँ।
गाड़ी क्यों रोक दी?
गाड़ी चला नहीं पा रहा मैं, पता नहीं क्यों हाथ कांप रहे हैं। तुम चलाओ।
मैं मैं नहीं चला पाऊंगी, मेरी तो हालत और भी खराब है।
संजना, संजना क्या होगा अगर पकड़ा गया? तब तो खून के हिसाब में फांसी फांसी हो जाएगी मुझे।
नहीं नहीं, फांसी नहीं होगी, फांसी नहीं होगी, उम्र कैद की सजा मिलेगी, चौदह साल की सजा। वो तो और भी खराब है, और भी दुखदायक। इससे तो अच्छा है हम दोनों कहीं भाग चलते हैं, यहाँ से बहुत दूर।
तुम पागल हो गई हो? नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता। बिना शादी किए हम दोनों एक साथ, इम्पॉसिबल। सबकी नजर में आ जाएंगे हम, उससे और प्रॉब्लम हो जाएगी। इससे अच्छा मैं भाग जाता हूँ, फरार हो जाता हूँ, तुम घर चली जाओ।
इसका मतलब?
देखो, पुलिस जब मुझे ढूंढते ढूंढते परेशान हो जाएगी तब देखना ये मामला ठंडा पड़ जाएगा, उसके बाद मैं आ जाऊंगा।
लेकिन तुम कहाँ जाओगे?
वही जो तुमने कहा, जिस तरफ नजरें जाएं।
लेकिन उसके लिए तो बहुत पैसे चाहिए, कपड़े चाहिए होंगे, और वैसे भी मैं तुम्हें छोड़कर इतने दिन नहीं रह सकती। ये सब कुछ रिया की वजह से हुआ। उसकी बात मानकर बॉलीवुड की लव स्टोरी के चक्कर में ये सारी मुसीबत खड़ी हो गई।
संजना रो मत, और कोई रास्ता भी नहीं है। देखो, कुछ दिन छुप के रहने से अगर मैं उम्र कैद की सजा से बच सकूं तो वो ज़्यादा बेहतर होगा, वरना चौदह साल हमें एक दूसरे से जुदा रहना होगा। इससे अच्छा तुम अभी मेरे घर जाओ, डैडी अभी तक आए नहीं होंगे। तुम माँ को सब कुछ सच सच बता देना। कुछ पैसे और कुछ कपड़े लेकर आ जाओ। उसके बाद स्टेशन जाऊंगा, जो ट्रेन मिलेगी उस पर बैठ जाऊंगा।
तुम्हें तो बहुत तकलीफ होगी ना?
ये सब सोचने का कोई फायदा नहीं, जाओ।
हे भगवान, ये क्या अनर्थ कर दिया तुम लोगों ने। Deepak ने खून किया, आखिर वो एक खूनी बन गया।
आंटी ऐसे मत रोइए, सब ठीक हो जाएगा। अंकल की तो बहुत पुलिस वालों से जान पहचान है, वो जरूर कुछ ना कुछ करेंगे। और फिर उसने मेरी इज्जत बचाने के लिए ये सब किया है, इसलिए शायद एक क्रिमिनल जैसी सजा नहीं मिलेगी उसे।
वो कहाँ है? उसे घर लेकर आओ। वो अपने पापा को सब कुछ समझा सकता है।
अभी उसका घर आना ठीक नहीं होगा आंटी। अगर अभी पकड़ा गया तो हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे। उसके बाहर जाने के बाद अंकल और मेरे पापा मिलकर इस केस को संभाल ले, उसके बाद वो लौट आएगा। वो जहां भी रहेगा हमें फोन में कांटेक्ट करता रहेगा। उठिए आंटी, देर मत कीजिए।
ये लो उसकी अलमारी की चाबी, जिन कपड़ों की जरूरत है सब ले जाओ। सूटकेस उधर है। मैं देखती हूँ घर में कितने पैसे हैं। ये तुम लोगों ने क्या कर दिया, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ये लो, दस हजार रुपए हैं, मेरे पास इतने ही थे। तुम उससे कहना कि वो कहीं भी रहे, जल्द से जल्द मुझे अपना पता बता दे। मैं बैंक से निकालकर और भी पैसे भेजूंगी। एक काम करती हूँ, वो अभी कहाँ है?
पार्क के पीछे गाड़ी में बैठा है।
ठीक है, उसके पापा अभी तक नहीं आए हैं। मैं एक काम करती हूँ, उससे एक बार मिलकर आती हूँ। क्या करेगा, कहाँ जाएगा, कभी भी तो होटल वगैरह में रहा नहीं है।
ठीक है चलिए।
हाँ।
माँ जी, साहब आ गए हैं। उन्होंने हॉल में चाय नाश्ता लाने के लिए कहा है।
अरे ये क्या, आ गए? लेकिन चाय नाश्ता इस वक्त क्यों? कोई साथ में आया है क्या?
जी हाँ, एक पुलिस ऑफिसर।
Police officer? क्यों, क्या कह रहे हैं?
चाय पियेंगे कह रहे हैं।
ठीक है, तुम जाओ, मैं आती हूँ।
अच्छा।
संजना,
क्या होगा आंटी? इसका मतलब पुलिस को सब कुछ पता चल गया है। शायद उसे अरेस्ट करने आई है।
तुम एक काम करो, तुम यहाँ से भाग जाओ, मैं भी नहीं जाऊंगी। हाँ, तुम वो पीछे के दरवाजे से बागीचे के रास्ते से निकल जाओ। हाँ, मैं इधर देखती हूँ। हाँ, और देर मत करो, तुम जाओ। और सुनो, ये सूटकेस लेते जाओ।
हाँ हाँ।
हाँ।
हाँ? मर्डर?
हाँ वही तो कह रहा हूँ।
ये तो किसी दरिंदे का काम लगता है। हाँ? नहीं नहीं भाई, ये सब बात तुम मुझसे मत बोलो, ये सब सुनकर मुझे बहुत डर लगता है। <laughs> हाँ?
आ, मुझे बुलाया?
हाँ, इसे तुमने पहचाना?
नहीं तो।
पहचानना मुमकिन भी नहीं है सुभाष, शादी के वक्त इन्होंने मुझे देखा था, ये आज की बात थोड़ी है।
<laughs>
नमस्ते भाभी जी, मेरा नाम रवि चतुर्वेदी है।
नमस्ते, बैठिए ना।
हाँ बैठ बैठ। <laughs> दरअसल ये मेरे बचपन का दोस्त है, हमने पढ़ाई लिखाई एक साथ की, जैसे धीरज मेरा दोस्त है ना वैसे ही। ये तो हमारी शादी में भी आया था। हाँ पता है इसने शादी में क्या किया था? ये ना इक्कीस पीस फ्राई खा गया था, इक्कीस। और ये देखकर वो कैटरिंग का लड़का जो खाना परोस रहा था वो तो दोबारा इसके पास आया ही नहीं। <laughs> खाने का तुझे इतना शौक है इसीलिए पुलिस में नौकरी ज्वाइन की है ना, सब फ्री में मिलता है ना। <laughs> आज लौटते वक्त एम जी रोड में मुलाकात हुई इससे, इसलिए जबरदस्ती ले आया। अभी ये लाल बाजार का बहुत बड़ा ऑफिसर है, समझी, पुलिस वाला है, कभी इसकी जरूरत पड़ जाए पता नहीं, इसीलिए खातिरदारी कर रहा हूँ। <laughs>
ओ, तो फिर आप लोग बैठिए, मैं जरा चाय नाश्ते का इंतजाम करती हूँ।
सिर्फ चाय क्यों, समोसे भी लेकर आओ। <laughs>
इतनी जल्दी पुलिस आ गई घर में? अब तो बचना मुश्किल है।
इतना नर्वस मत हो, सब ठीक हो जाएगा। आंटी सब कुछ संभाल लेंगी। तुम जाओ, पता नहीं फिर कब मुलाकात होगी, पर जहां भी जाओ पहुंचकर फोन करना, अपना ध्यान रखना।
संजना प्लीज तुम उदास मत हो, रो मत प्लीज संजना, प्लीज।
इडियट, फरार हो गया। अगर वो पकड़ा गया तो और कड़ी सजा मिलेगी। यह साबित हो जाएगा कि उसी ने कत्ल किया है। उसने मेरे साथ एक बार डिस्कस भी नहीं किया। और तुम भी कैसी औरत हो, हाँ? उसे रुपए पैसे दे दिए, एक बार मुझसे पूछा तक नहीं। पढ़ी लिखी बेवकूफ, पढ़ी लिखी बेवकूफ कहते हैं ना, वही हो तुम।
चुप रहो तो, हिंदी ठीक से बोलना आता नहीं है, बड़ी बड़ी बात, पढ़ी लिखी बेवकूफ मतलब समझते हो?
मुझे सिखाने की जरूरत नहीं है।
सारी गलती मेरी है, ये सब मेरी वजह से हुआ है।
और देख बॉलीवुड मूवी साजन, मैंने प्यार किया।
वो सब तेरे मुंबई में चलता है, बॉलीवुड में, टॉलीवुड में नहीं।
बहस करके कोई फायदा नहीं, कल सुबह को देखा जाएगा। पहले पता तो चले ये मामला कहां तक पहुंचता है।
लेकिन वो गया कहां होगा?
सर, ये यहाँ रहने के लिए आए हैं।
हम्म, अरे आओ आओ आओ, मेरा नाम जगत बंधु शर्मा है। अ, जगत का बंधु मैं, मतलब तुम सब का बंधु।
हम्म
हम्म, इसलिए इस सुंदर जगह पे शादी के बाद जो भी यहाँ हनीमून मनाने आता है उन लोगों के लिए मैंने ये होटल हनीमून खोला है। अब बोलो, कैसा कमरा चाहिए तुमको?
आ, मतलब
खिड़की से रास्ता दिखने वाला कमरा चाहिए या जंगल दिखने वाला? या फिर झरने के सामने खड़े होकर नई बीवी का गाना सुनना चाहते हो? या फिर खिड़की से पहाड़ के पीछे सूरज को डूबते हुए देखना चाहते हो? ओ हाँ, भाभी क्या टैक्सी में बैठी हुई है? लेके आइए, कमरा है।
आ, लेकिन मैं अकेले आया हूँ, मतलब शादी नहीं हुई है।
अकेले?
हाँ।
शादी नहीं हुई तो फिर यहाँ किस लिए हनीमून होटल में?
नहीं।
देखो भाई, यहाँ की किसी लड़की को पटा पुटा के शादी करके इस होटल में हनीमून मनाने की कोई इच्छा तो नहीं है?
नहीं नहीं
तब तो जाकर किसी अस्पताल के बगल वाले होटल में रहो, क्योंकि पहाड़ में रहने वाले लोग धुलाई करने में माहिर होते हैं, समझे?
नहीं नहीं, मैं वैसा नहीं हूँ। एक्चुअली मुझे पता चला इस होटल के ओनर अच्छे हैं, इसीलिए यहाँ चला आया।
वाह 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 वाह, सुन के बहुत अच्छा लगा। असल में क्या है ना भाई, यहाँ अकेले तो कोई आता नहीं, इसीलिए थोड़ा चौंक गया। सब जोड़े में ही आते हैं हनीमून मनाने के लिए। <laughs> और उसके सात दिन के बाद ही लड़की अपने पेट में बच्चा लिए घर चली जाती है। <laughs>
सात दिन के अंदर अंदर बच्चा लेके?
अरे गोद में नहीं, पेट में, पेट में। और फिर यहाँ से जाने के दस महीने दस दिन के बाद वही बच्चा जन्म लेता है और फिर उसे पाल पोस कर बड़ा करते हैं। यही और क्या।
एक्चुअली शादी नहीं हुई ना मेरी, इसीलिए मैं आपकी बात समझ नहीं पाया।
ठीक है, लेकिन शादी के बाद हनीमून मनाने के लिए यहाँ आना होगा, वादा करो, तभी मैं कमरा दूंगा।
हाँ हाँ, मैं वादा करता हूँ।
फिर ठीक है। हम्म, लो, इस रजिस्टर में अपना नाम और पता लिख दो।
हम्म।
रांची। हाँ, ठीक जगह गए हो, और वहीं तुम्हें जाना भी चाहिए था। दिमाग जो खराब हो गया तुम्हारा। अगर खुद नहीं जाते तो मैं तुम्हें भिजवाता वहां।
दो तो मुझे। हेलो Deepak, बेटा कैसा है? ठीक है तो ठीक से रहना। नहीं नहीं, अभी यहाँ के अखबार में कोई ऐसी खबर नहीं छपी है। आ, हम लोग बहुत डर डर के हैं। हमने सबसे कहा है तू दिल्ली गया है अपने मामा के घर। ओ हाँ सुन, तुझे कितने पैसे चाहिए? पापा भेज देंगे।
हाँ, पापा ने तो पैसों का पेड़ लगा कर रखा है, हिलाने से ही गिरेंगे। अच्छा सुन, ए, सुन, वहां तू सावधानी से रहना। हाँ, वहां तू किस लिए गया है किसी को मत बताना। कोई पूछे तो कहना ए, घूमने आया हूँ।
हाँ।
हाँ? किस होटल में ठहरा है? हनीमून। सुन रही हो? टेस्ट देख रही हो? शादी नहीं हुई है लेकिन हनीमून। सुनो, हनीमून होटल से लौटने के बाद हो सकता है तुम्हें ससुराल में ही रहना पड़े, ये बात तुम्हें याद रहे।
ये सब क्या कह रहे हो?
सॉरी। सुन, तू होटल का टेलीफोन नंबर बता तो।
हाँ।
हेलो
हेलो संजना, कैसी हो?
मैं ठीक नहीं हूँ, बिल्कुल भी ठीक नहीं हूँ। तुम्हारे बिना मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा है। लग रहा है अभी तुम्हारे पास आ जाऊं।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा मत करना, वरना मुसीबत और बढ़ जाएगी। और कुछ दिन बीत जाने दो, देखना सब ठीक हो जाएगा।
कब Deepak, कब? एक एक सेकंड, एक एक दिन लग रहा है, एक एक दिन लगता है एक एक साल। मैं और नहीं रह सकती, तुम्हारे बिना मैं नहीं जी पाऊंगी।
प्लीज रो मत संजना।
क्या करूं बोलो, और नहीं सह सकती।
रो रो, अब तो टॉलीवुड की हीरोइनों की तरह सिर्फ रोती रहे, खुद रो, दूसरों को रुला। मौज मस्ती तो बहुत हो गई, अब जरा रोने धोने का सीन चाहिए, उसके बाद ये film superhit.
Shut up!
हाँ?
अरे फोन कट गया।
Hello hello
hello hello, इश, तेरी वजह से Deepak का फोन भी कट गया। फिर से ट्राई करके देखती हूँ, पता नहीं लगेगा कि नहीं।
अब नहीं लगेगा, वहां कोई और कनेक्शन जुड़ गया है।
इसका मतलब?
प्यार की लाइन और टेलीफोन की लाइन हमेशा बिजी रहती है, एक बार कट गया फिर कनेक्शन नहीं जुड़ता।
अरे ये क्या कर रही हैं आप? क्या कर रही हैं आप ये?
छोड़िए मुझे, छोड़िए मुझे, मैं कह रही हूँ छोड़िए मुझे, मुझे मर जाने दीजिए, छोड़िए मुझे,
रुकिए रुकिए, मत करिए ऐसा। क्या कर रही हैं आप?
शिखा, शिखा,
शिखा बेटी, शिखा,
छोड़िए मुझे, मुझे छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए,
शिखा बेटा,
अरे अरे क्या कर रही हैं आप?
छोड़ दीजिए मुझे, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए मुझे।
ये नहीं हो सकता। आप मेरे सामने आत्महत्या करेंगे और मैं खड़ा खड़ा देखता रहूंगा? नहीं हो सकता ऐसा।
क्यों नहीं हो सकता? आप मुझे जानते नहीं है, पहचानते नहीं है, मेरे मरने से आपको क्या? छोड़िए मुझे,
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता।
शिखा, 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 शिखा,
शिखा सुन बेटी,
छोड़िए मुझे
शिखा बेटी।
शिखा।
ये खुदकुशी करने के लिए यहां से कूद रही थी।
हाँ?
मैं अगर नहीं आता तो न जाने क्या हो जाता।
आपका आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हम इसके माँ बाप हैं। शिखा हमारी इकलौती बेटी है। मतलब मेरा नाम सुनील बोस है। इसके जीवन में एक ऐसा हादसा हो गया है कि मैं।
प्लीज पापा, ये एक ही बात सबको मत सुनाइए, मुझे अच्छा नहीं लगता।
लेकिन लेकिन तेरे दिमाग से आत्महत्या करने का ख्याल क्यों नहीं जा रहा है बेटी? तुझे कुछ हो जाएगा तो हम कैसे जिएंगे बेटी? तू क्यों नहीं समझ पा रही है? तुझे कुछ हो जाएगा तो हम लोग किसके सहारे जिंदा रहेंगे? तेरे सिवा हमारा और कोई नहीं है, कोई भी नहीं।
वंदना, तुम तुम इसको लेके जाओ, मैं आता हूँ। तुम जाओ, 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 जाओ।
चल बेटी, चल।
आपने तो अपना नाम नहीं बताया।
मेरा नाम Deepak है। मुझे आप मत कहिए, मैं आपके बेटे जैसा हूँ।
हाँ ये बात तो है। तो तुम यहाँ घूमने आए हो या यहीं पे रहते हो?
घूमने।
ओह अच्छा।
कोलकाता से। कॉलेज में गर्मी की छुट्टी है इसीलिए।
ओह, हमारा भी मामला कुछ ऐसा ही है समझ लो।
और आप लोग?
हम भी यहाँ घूमने आए हैं। वो क्या है कि डॉक्टर ने कहा शिखा को लेके कुछ दिन के लिए पहाड़ पे घूमने जाएं। मतलब हादसा तो बस कुछ ही दिन पहले हुआ था, यही कुछ छह महीने पहले।
हादसा? कैसा हादसा?
बताऊंगा, सब कुछ बताऊंगा। तो कभी वक्त निकाल के आओ ना हमारे यहाँ, यहीं पास में ही रहते हैं। एक लॉज लिया है किराए पर, वसंत कॉटेज। तो बेटा तुम अकेले आए हो या साथ में और कोई आया है?
अकेले ही।
ओह
एक्चुअली मुझे अकेले घूमना पसंद है।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो फिर एक काम करो, कल सुबह हमारे लॉज पे चले आओ ना, एक साथ चाय भी पियेंगे और गप्पे भी मारेंगे।
अच्छा।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो फिर चलता हूं मैं बेटा, वो लोग मेरी राह देख रहे होंगे। हाँ हाँ।
हाँ ठीक है।
देखिए तो इसे पहचानते हैं या नहीं, या फिर कहीं आपने देखा है या नहीं?
हम्म हम्म हाँ मतलब, अरे Deepak, अरे भाई कहाँ थे?
हाँ
इधर आओ इधर आओ।
बाद में आता हूँ, एक्चुअली निकलना है।
अरे अभी तो आए, अब कहाँ जा रहे हो? हैं? कलकत्ता से तुम्हारे लिए ट्रंक कॉल पर ट्रंक कॉल आ रहा है। मैं तो जवाब दे देकर परेशान हो गया। आओ आओ, कलकत्ता फोन लगा देता हूँ।
आप कोलकाता में रहते हैं?
आ, आ, हाँ।
किस एरिया में?
Salt lake.
कब आए हैं यहाँ?
परसों।
देखिए तो इसे पहचानते हैं या नहीं, मतलब कलकत्ता में आपने इसे कहीं देखा है या नहीं? देखिए।
मतलब क्यों, किस लिए? मैं नहीं जानता।
क्या बात है, आप इतना घबरा क्यों रहे हैं? हा? और बिना फोटो देखे कह रहे हैं नहीं पहचानता हूं। खून तो आपने नहीं किया है ना?
खून?
दोस्त साला लाइन लगी नहीं रही।
हाँ, ये खून करके फरार हो गया है और कलकत्ता पुलिस का कहना है वो खूनी यहीं कहीं आसपास छिपा हुआ है। फोटो को अच्छी तरह देख लीजिए, अगर ये कहीं दिखा तो मुझे खबर कीजिएगा। मैं यहां का दरोगा हूं। देखिए।
नहीं जानता मैं। अच्छा ठीक है, दिखे तो बताऊंगा।
Thank you, चलता हूं।
लग गया लग गया लग गया।
क्या लग गया?
<laughs> अरे भाई तुम्हारे घर का नंबर। अरे भाई कलकत्ते का नंबर लगना और लड़की का मन जीतना दोनों बराबर। नंबर लगता है और कट जाता है, कभी भी काबू में नहीं आता। लो लो बात करो बात करो।
हाँ हेलो, कौन?
मैं संजना बोल रही हूँ। कहाँ थे पूरे दिन? अंकल ने, मैंने तुम्हें कितनी बार फोन किया।
तुम मेरे घर में? क्या बात है?
कोई बैड न्यूज़ है क्या?
नहीं नहीं, आज के अखबार में भी कोई न्यूज़ नहीं है। बहुत अजीब लग रहा है, इसीलिए मैं, पापा, मम्मी सब तुम्हारे घर में आए हैं अंकल जी से बात करने। मतलब क्या करना चाहिए, तुम्हें वापस आना चाहिए कि नहीं, इसी बारे में।
नहीं नहीं, मैं अभी नहीं लौटूंगा, और कुछ दिन गुजर जाने दो। तुम कैसी हो?
मैं ठीक हूँ, मैं बाद में घर जाके तुमसे बात करूंगी। आप लो अंकल से बात करो।
आ, Deepak, कैसा है तू? अपना ख्याल रखना, ठीक है? नहीं नहीं नहीं, अभी तक कोई खबर नहीं है।
आ, मुझे दो, मुझे भी थोड़ी बात करने दो।
माँ से बात कर लो।
हेलो हेलो Deepak, मैं माँ बोल रही हूँ। कैसा है बेटा?
मैं ठीक हूँ माँ, तुम चिंता मत करो। मुझे मुझे कोई तकलीफ नहीं हो रही।
खाना पीना ठीक से कर रहे हैं ना? अकेले तो तू कभी कहीं रहा नहीं। क्या कर रहा है, क्या खा रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मेरी खुद समझ में नहीं आ रहा है कुछ नहीं।
आ, ये क्या हो रहा है? तुम अगर इस तरह से रोओगी तो उसे और टेंशन होगा। सुन Deepak, आ, मैं अभी फोन रखता हूँ, कल तुझे ठीक इसी वक्त फोन करूंगा।
डैड, डैड, आप प्लीज माँ को बोलो रोए ना, माँ की माँ की तबीयत खराब हो जाएगी। रखता हूँ।
क्या बात है, बोलो तो भाई, घर से लड़ झगड़ कर चले आए हो क्या? माँ को रोने धोने के लिए मना कर रहे हो?
नहीं मतलब मैं कभी माँ के बिना रहा नहीं हूँ, इसीलिए वो चिंता कर रही हैं।
<laughs> ठीक है, अब फोन आए तो बता देना कि तुम जगत बंधु भैया के पास हो, फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं। मेरे रहते हुए तुम्हें किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं हो, ठीक है? जाओ हाथ मुंह धोकर जरा रेस्ट ले लो, मैं खाना भिजवा दे रहा हूँ, खा पी करके सो जाना, ठीक है?
ठीक है।
बच्चा है बेचारा।
Good morning sir.
अरे Deepak बेटा, आओ आओ आओ।
अरे तुम आओ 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 आओ।
नमस्ते।
<laughs> तुम बिल्कुल सही वक्त पे आए हो। चाय तैयार है, बैठो बैठो बैठो।
शिखा, यहाँ कर बैठना।
मैं घूमने जा रही हूँ, तुम चलोगी मेरे साथ कि मैं अकेले ही जाऊं?
अभी जाएगी? Deepak आया है, इसके साथ थोड़ी बातें बातें कर। इसने कल तेरी जान बचाई।
मैं किसी एक्सीडेंट में नहीं मर रही थी पापा कि उन्होंने मुझे बचाया इसीलिए मैं उनका धन्यवाद करूं या उनकी कर्जदार बनूं। उल्टा उन्होंने मुझे बचाकर मेरा ही नुकसान किया। मैं जा रही हूँ माँ, तुम्हें आना है तो आओ।
जाओ जाओ, तुम उसके साथ जाओ। उसे इस तरह अकेला छोड़ना ठीक नहीं होगा। चाय हम लोग ले लेंगे, तुम जाओ जाओ।
शायद आपकी बेटी को अनजान लोगों से बात करना पसंद नहीं।
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है बेटा। वो पहले बहुत खुश थी, हर वक्त हंसती खेलती थी, सबके साथ बहुत बातें किया करती थी। वो चाहे पराया हो या घर का। लो बेटा।
Thanks.
और वैसे शिखा हमारी एक लौती बेटी है ना, इसलिए हमने कभी उसकी कोई बात नहीं टाली। बहुत खुशहाल परिवार था हमारा, लेकिन भगवान को शायद ये सब मंजूर नहीं था। हंसता खेलता परिवार एक पल में बिखर गया। भगवान ने एक मासूम लड़की की हंसती खेलती जिंदगी बर्बाद कर दी। बेचारी सिर्फ आज एक जिंदा लाश है।
क्यों, क्या हुआ था उनको?
अविनाश नाम के एक लड़के से शिखा प्यार करती थी।
आओ पास आओ, आंखों में मेरी बस जा। आंखों में मेरी बस जाओ, तुम आके पास आके। आंखों में मेरी बस जाओ, तुम आके पास आके। सपने नए तुम सजाओ, सपने नए तुम सजाओ, तुम आके पास आके। आंखों में मेरी बस जाओ, तुम आके पास आके। आंखों में मेरी बस जाओ, तुम आके पास आके।
दिल की मेरी तुम धड़कन, गीतों की मेरी तुम सरगम। दिल की मेरी तुम धड़कन, गीतों की मेरी तुम सरगम। तुमसे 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 कैसे कहूँ दिल की बातें, बतलाओ आओ बतलाओ। आंखों में मेरी बस जाओ तुम आके पास आके, आंखों में मेरी बस जाओ तुम आके पास आके। पल पल दिल मेरा चाहे प्यार के नगमे सुनाऊं, पल पल दिल मेरा चाहे प्यार के नगमे सुनाऊं। दीवाना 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 हो गया दिल, दिल को तुम समझाओ आओ समझाओ। आंखों में मेरी बस जाओ तुम आके पास आके, आंखों में मेरी बस जाओ तुम आके पास आके। सपने नए तुम सजाओ, सपने नए तुम सजाओ, तुम आके पास आके, आंखों में मेरी बस जाओ तुम आके पास आके।
आंखों में मेरी बस जाओ तुम आके पास आके।
सच में अविनाश, कल तुम्हारा गाना सुन के दिल बिल्कुल खुश हो गया। कितना मीठा गाते हो, बहुत दिनों बाद इतना अच्छा गाना सुना।
पापा, तब से आप इनकी गाने की तारीफ ही किए जा रहे हैं, मेरे डांस के बारे में तो कुछ भी नहीं कहा।
नहीं नहीं, तूने भी अच्छा डांस किया, बहुत अच्छा, लेकिन ये अगर अच्छा नहीं गाता तो तेरा डांस भी अच्छा कहां से होता।
रहने दीजिए।
पर जानते हैं, ये बात ये किसी भी हाल में मानने को तैयार नहीं है। कहती है उसके नाच की वजह से मेरा गाना अच्छा होता है।
ऐसा थोड़ी होता है। अरे गाने के सुर से ही तो नाचने के लिए पैर थिरकते हैं।
बताइए। पर शिखा कहती है नृत्य की ताल से गाने की धुन बनती है। अगर बहुत बुद्धू ना हो तो ये बात नहीं की जा सकती।
<laughs>
क्या कहा?
भड़क गई रे।
मैं बुद्धू हूँ?
ये बात तो नई नहीं है, मैंने पहले भी कही है और पूरी जिंदगी कहनी पड़ेगी। और वैसे भी सच कहने में डर किस बात का?
अच्छा, मेरी तरफ देख के कहो। देखो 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 मेरी तरफ। सुनो, याद रखना, मैं अब नाचूंगी ही नहीं। देखूंगी तुम कैसे गाते हो।
फिर बुद्धू जैसी बात कर रही हो। अरे अगर मैं नहीं गाऊंगा तो तुम नाचोगी कैसे? हाँ,
देख रहे हैं पापा।
घड़ी घड़ी देख रहे हो पापा।
फिर मुझे चिढ़ा रहे हो, ये अच्छा नहीं हो रहा है, बता रही हूँ।
अरे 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 आराम से।
बातों में तो उससे नहीं जीत पाएगी शिखा, वो बहुत अच्छी बातें करता है।
हाँ, बातों से ही तो इसने तुम लोगों का दिल जीत लिया है।
नहीं नहीं, बातों से नहीं शिखा जी, बर्ताव से। याद है तुम ही ने पहले मौसी जी को कहा था कि अविनाश का बर्ताव कितना अच्छा है, है ना मौसी जी? उसके बाद कहा था कि शरीफ है, इज्जतदार है, एटसेट्रा एटसेट्रा।
तुम चुप रहो, ये सब मैंने कुछ भी नहीं कहा था।
छी, झूठ नहीं बोलते बेटी, पाप लगेगा।
बहुत बुरा होगा लेकिन बता रही हूँ मैं।
अरे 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 ये क्या कर रही हो? अरे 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 बाप रे, ओहो उफ।
नहीं नहीं सुनील जी, मेरे बेटे की तो मैं ऐसे ही शादी नहीं करवाऊंगा। मतलब मुझे उसे पालने पोसने में खर्च तो बहुत हुआ है। अब आप ही बताइए, आप कितना देंगे?
नहीं मतलब मैं कह रहा था कि ओ,
पापा।
हाँ,
ये आप क्या कह रहे हैं?
ठीक कह रहा हूँ, जो कहना चाहिए वही कह रहा हूँ।
इसका मतलब आपको दहेज चाहिए?
हाँ चाहिए, नगद एक लाख रुपए और गहने भी लगभग पचास तोले।
इसके अलावा अलमारी, ड्रेसिंग टेबल, पलंग, ये सब तो है ही। <laughs> इसके अलावा एक गाड़ी मिलती तो बहुत अच्छा होता, सेकेंड हैंड होने से भी चलेगी।
छी छी पापा, आपको पता है आज के जमाने में दहेज लेना कितना बड़ा अपराध है, गुनाह है। छी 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 छी, आपको तो पुलिस में देना चाहिए।
भाषण मत दो, भाषण मत दो, मुझे पुलिस का डर मत दिखाओ। ये मत भूलो कि एक समय मैं भी पुलिस ऑफिसर था।
हाँ, ये सोच के अजीब लगता है, इसलिए देश की आज ये हालत है।
देखिए, शिखा मेरी एक लौती बेटी है, जितना मुझसे हो सके मैं जरूर दूंगा, लेकिन वो नगद।
देखिए, पचास तोले ना हो पर तीस तोले गहने मेरे पास हैं, और कुछ तोले हम इंतजाम कर सकते हैं।
नहीं नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता। इससे यही साबित होता है कि आप लोगों ने अपनी बेटी को अविनाश के साथ प्यार करने के लिए कहा, एक ही मकसद से, ताकि बिना दहेज के शादी निपट जाए, है ना?
पापा,
देखिए, मैं नाचती हूँ, ये मेरे साथ गाना गाता है। मकसद सिर्फ यही था कि हमें एक दूसरे की जरूरत है, और फिर और फिर प्यार हम दोनों को तो एक साथ मिलते जुलते हो गया। लेकिन लेकिन इसकी वजह से आप मेरे माँ बाप का इस तरह अपमान मत कीजिए।
सच में आप मेरी शादी में ऐसे दहेज मांगेंगे, ये मैंने कभी नहीं सोचा था। मुझे ये सोचने में भी घिन आती है कि मैं मैं आपका बेटा हूं।
तो अब क्या इरादा है?
यस, शादी करूंगा शिखा से ही। आपकी ये गलत जिद को मैं नहीं मान सकता पापा, और इस घर में भी नहीं रहूंगा।
हाँ?
नहीं नहीं अविनाश, ये नहीं हो सकता। तुम्हारे पापा जब मना कर रहे हैं तो।
अरे आप तो देख ही रहे हैं, ये मेरी बात नहीं सुन रहा है तो आपकी क्या सुनेगा? आजकल के पढ़े लिखे बच्चे बड़ों को नहीं मानते, तो उन्हें शादी करने दीजिए, आपको क्या दिक्कत है? तो शादी कब कर रहे हो?
हाँ? इसका मतलब?
सुअर, उल्लू, रास्कल, सारी जिंदगी पुलिस की नौकरी करके एक पैसा भी घूस नहीं लिया, और आज और आज तुम्हारी शादी के लिए दहेज लूंगा। तुमने सोचा कैसे? हाँ?
<laughs> पापा।
<laughs> दरअसल मैं रौब दिखा रहा था, रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर हूँ, समझे जनाब। सारी उम्र दूसरों को डराना ही मेरा काम था, अब मैं किसे डराऊं? मेरी पत्नी तो मुझे बहुत पहले ही छोड़ के चली गई, इसीलिए आप लोगों को ही डरा दिया। तो अब शादी की तैयारी आप लोग जल्दी कीजिए, नहीं तो फिर से मैं डराने लगूंगा। हाँ, बहुत डराऊंगा। <laughs> ठीक है ठीक है ठीक है बेटी, बैठो बैठो बैठो।
अब और मत डराइएगा, ज्यादा डरने से मैं रो देती हूँ।
<laughs> हम्म
अच्छा पापा, आप तो बहुत कमाल के एक्टर हैं।
हम्म
बचपन में आप एक्टिंग वैक्टिंग करते थे क्या?
इच्छा तो बहुत थी कि कभी फिल्म में भी काम करूं, पर संभव नहीं हो पाया।
हम्म, अच्छा हुआ कि नहीं हुआ? अगर ऐसा होता तो आप तो अमिताभ बच्चन को आउट कर देते। हाँ? <laughs>
अरे बारात आने वाली है, बहुत अच्छी है।
कितनी सुंदर लग रही
चलो चलो देखने चलते हैं। मैं भी चलूंगी तुम्हारे साथ।
बस बारात आती होगी।
जल्दी कर बेटा, जल्दी कर, कुछ ही देर में लड़की वाले आते ही होंगे। सूरज को कहा था और भी लोग भेजने के लिए, वो तो मेरी बात ही नहीं सुनता।
अरे आज हलवाई
आज आने में बहुत देर हो गई है ना? तू तो बहुत देर करती है। कर क्या रही थी घर पे?
बाप रे सीखा, तेरा पति कितनी देर कर रहा है आने में, इतनी देर हो गई, हल्दी भी नहीं भेजी।
लेकिन ये कैसा नियम है भाभी, पहले दूल्हे को हल्दी लगाई जाएगी और फिर वही हल्दी यहाँ लेकर आएंगे और वही मुझे लगाई जाएगी।
यही नियम है बेटी, हल्दी की रस्म से ही दूल्हे का स्पर्श दुल्हन को लगता है।
मतलब शुरू होती है एक नई प्रेम कहानी।
बाहर लड़के वाले आ चुके हैं, चाचा जी ने सबको बाहर बुलाए हैं। चलो चल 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 जाकर देखते हैं, चल।
चलो चलो
आइए आइए आइए, हल्दी की रस्म शुरू कर देते हैं, बहुत देर हो गई।
हल्दी की रस्म के लिए नहीं सुनील बाबू, मैं मैं एक बुरी खबर लेकर आया हूँ।
बुरी खबर? कैसी बुरी खबर? क्या हुआ है?
डायमंड सिटी से अपनी बुआ को लाने के लिए कल रात को ही अविनाश खुद गाड़ी लेकर गया था।
हाँ।
अ, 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 जाते वक्त उसका एक्सीडेंट हो गया।
एक्सीडेंट?
वहां के कुछ लोगों ने उसे ले जाकर बगल के एक हॉस्पिटल में भर्ती करवाया। रात तक हम लोगों को कोई खबर नहीं मिली। सुबह थाने से फोन आया कि अविनाश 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 मर गया।
शिखा, वंदना, उसे रोको, उसे रोको वंदना, पकड़ो उसे, उसे पकड़ो, वो जा रही है, पकड़ो उसे, पकड़ो।
नहीं नहीं शिखा, नहीं शिखा, नहीं नहीं बेटा, शिखा छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए मुझे, मुझे मर जाने दीजिए, छोड़िए मुझे माँ मुझे छोड़ो, सुन, बात सुन, मुझे छोड़ दीजिए, मुझे मरना है, मुझे छोड़ दीजिए।
बेटी, बात
मेरी बात सुन बेटा, मेरी बात सुन, शिखा, मुझे छोड़िए, शिखा, मुझे मरना है पापा।
शिखा।
उस दिन शिखा ने पहली बार रोया और तब से शिखा के मन में खुदकुशी का भूत सवार हुआ। हर वक्त उस पर निगरानी रखनी पड़ती है। डॉक्टर को भी दिखाया। डॉक्टर ने कहा कुछ दिनों के लिए उसे बाहर ले जाइए, हो सकता है इस शहर में अविनाश की यादें उसे पल पल सता रही है, इसीलिए उसे यहां ले आया। लेकिन यहां पे भी फिर से वही कहानी।
इतना सोचिए मत, देखिएगा धीरे धीरे सब कुछ ठीक हो जाएगा। इतने बड़े हादसे से बाहर निकलना इतना आसान तो नहीं। वो तो बहुत अच्छा डांस करती थी ना, इस बारे में उन्हें इनकरेज करिए ना। इन सब में बिजी रहेगी तो उनका भी मन लगा रहेगा और हो सकता है कि वो खुदकुशी करने के बारे में ना सोचे। हो सकता है वो पहले जैसी हो जाएंगी।
कोशिश तो इसकी भी हमने बहुत की, बहुत बार कहा है, पर वो लड़की हमारी एक भी बात नहीं मानती। इसलिए कह रहा था कि तुम्हें जब भी वक्त मिले हमारे यहां पे आया करो बेटा। तुम दोनों हम उम्र हो, साथ में बैठ के बातें करोगे तो शायद उसका दिल हल्का हो जाए।
कहाँ गई थी आप घूमने?
मेरे बारे में पापा से आपने सब कुछ जान ही लिया होगा। देखिए, मुझसे कोई झूठी हमदर्दी दिखाए या मेरे बारे में कुछ जानना चाहे, ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं।
शिखा जी, मैं आप पे किसी तरह की हमदर्दी या फिर आपके बारे में कुछ जानने नहीं आया, क्योंकि मैं जानता हूँ दुनिया का हर इंसान जिंदा है अपनी किस्मत से। न कोई दूसरा उसे मार सकता है और ना ही जीवन दे सकता है। और वैसे भी मैं कौन होता हूँ हमदर्दी दिखाने वाला। नमस्ते। अ, अ, हम्म, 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 संजना, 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 संजना।
तुम रांची से यहाँ कब आए?
तुम्हें समझ में नहीं आ रहा?
नहीं।
तुम्हें कुछ भी नहीं पता?
नहीं, मुझे कुछ नहीं पता।
पुलिस को टोटा की डेड बॉडी मिली है। छानबीन के बाद उन्हें सब पता चल गया है और कल मुझे अरेस्ट भी किया था पुलिस ने।
क्या?
हाँ, आज ट्रेन से कोलकाता लेकर आ रहे थे। स्टेशन से उतरने के बाद मैं वहां से भाग गया।
My God, उसके बाद
उसके बाद पुलिस मेरा पीछा कर रही थी और मैं टैक्सी पकड़ के सीधा तुम्हारे पास चला आया।
पुलिस जरूर तुम्हें ढूंढ रही होगी। ये तुमने क्या किया? एक तो तुमने खून किया और ऊपर से पुलिस की हिफाजत से भी भाग आए। तुम्हारा गुनाह दुगना हो गया। अब क्या होगा?
एक्चुअली मैं बहुत डर गया था। अगर मुझे फांसी हो गई तो मैं तुम्हारे बिना मर नहीं पाऊंगा संजना। जिएंगे भी साथ में, मरेंगे भी साथ में।
ठीक है, तो फिर चलो, मैं भी तुम्हारे साथ जाकर पुलिस को कहूंगी कि हम दोनों ने मिलकर टोटा का कत्ल किया है। हम दोनों को ही सजा दीजिए।
हैंड्स अप Deepak बाबू।
हाँ?
देखा आपने मिस्टर त्रिपाठी, हमारी इंफॉर्मेशन सही है कि नहीं? Deepak जी भागकर यहीं आए हैं।
I am sorry inspector. हाँ।
Deepak ji भागिए, अमिताभ बच्चन की तरह।
Deepak जी, Deepak जी भागने की कोशिश मत कीजिए, नहीं तो मैं गोली चलाने के लिए मजबूर हो जाऊंगा। Deepak जी, Deepak जी।
संजना, क्या हुआ? कोई बुरा सपना देखा क्या?
हाँ, और सपने में भी तूने ही गड़बड़ की।
मैंने?
तूने क्यों कहा Deepak जी भागिए अमिताभ बच्चन की तरह? इसीलिए तो पुलिस की गोली से।
उफ, सॉरी, पर तूने अपने सपने में मुझे देखा ही क्यों? इसलिए ही गड़बड़ हुई ना। चल सो जाते हैं, चल सो जा। हाँ सो जा।
भीगी ये पलकें भीगे हर दिन, याद हर पल तू आए। चाहूं अगर भूलूं मैं तुझको, फिर भी ना भूला भीगी ये पलकें, भीगे हर दिन, याद हर पल तू आए। चाहूँ अगर भूलूं मैं तुझको, फिर भी ना भूला जाए। जो सुख तुझसे पाया मैंने, वो सुख मिलेगा कहाँ। जो सुख तुझसे पाया मैंने, वो सुख मिलेगा कहाँ। होठों पे मेरे तेरे ही नगमे, आँखों में मेरी तेरे ही सपने, कितने सुनहरे दिन। होठों पे मेरे तेरे ही नगमे, आँखों में मेरी तेरे ही सपने, कितने सुनहरे दिन। यादें तेरी हर पल सताए, बातें तेरी क्यों याद आए। काटे कटे ना दिन, काटे कटे ना दिन। जो सुख तुझसे पाया मैंने, वो सुख मिलेगा कहाँ। जो सुख तुझसे पाया मैंने, वो सुख मिलेगा कहाँ। चोरी चोरी चुपके चुपके, आँखों में मेरी तस्वीर तेरी आए मिट जाए।
ओ चोरी चोरी चुपके चुपके आँखों में मेरी तस्वीर तेरी आई मिट जाए। ढूंढे ये दिल हर पल तुझको, ना जाने तुम छोड़ के मुझको चले गए कहाँ, चले गए कहाँ। जो सुख तुझसे पाया मैंने वो सुख मिलेगा कहाँ, जो सुख तुझसे पाया मैंने वो सुख मिलेगा कहाँ। भीगी ये पलकें भीगे हर दिन, याद हर पल तू आए। चाहूँ अगर भूलूं मैं तुझको फिर भी ना भूला जाए। जो सुख तुझसे पाया मैंने वो सुख मिलेगा कहाँ, जो सुख तुझसे पाया मैंने वो सुख मिलेगा कहाँ।
शिखा जी,
ओह,
वाह, आप तो बहुत अच्छा गाना गाती हैं।
सामने मुंह पर कौन कह सकता है कि आप बुरा गाती हैं? इसीलिए शराफत के लिए कहना ही पड़ता है कि आप अच्छा गाती हैं।
मैं भी आज तक ऐसे इंसान से मिला नहीं जो अच्छा गाना गाने के बाद कहता है कि मैं अच्छा गाना गाता हूँ।
तो फिर किसकी बात सच है?
दोनों की ही बातें सच हैं। मैंने आपकी तारीफ की अपने तहे दिल से <laughs> और आप इनकार कर रही हैं क्योंकि आप अच्छी हैं।
आपसे कल मैंने बदतमीजी से बात की, इसके लिए मैं बहुत शर्मिंदा हूँ।
आपके दिल की जो हालत है, ऐसे वक्त में ऐसी बातें करना कुछ गलत नहीं। यकीन मानिए, मुझे बिल्कुल भी बुरा नहीं लगा।
आप बहुत अच्छी बातें करते हैं।
Deepak, कल क्या कर रहे हो बेटा? अगर कोई काम ना हो तो कल चलो ना हमारे साथ, पास में ही एक सुंदर स्पॉट है, देखने चलेंगे।
ठीक है, चलूंगा।
बहुत अच्छे, चलो चलो।
चलो।
कितनी सुंदर जगह है, है ना?
हाँ, बहुत सुंदर है।
Deepak, तुम लोग बातें करो, हम लोग जरा वहां घूम के आते हैं।
हाँ ठीक है,
चलो।
आइए। जानती हैं, कल जो आप गाना गा रही थी, उस गाने के बोल बिल्कुल मेरे जीवन की तरह है।
सच में?
हाँ, एक्चुअली बात क्या है जानती हैं, हर इंसान के जीवन में दुख है, तकलीफें हैं, हो सकता है कम या ज़्यादा, और जिसे खुद पे भरोसा है वो दुख और तकलीफों से अपने आप को बाहर निकाल ही लेता है। वो फिर से खुशी और नए सिरे से जीवन को शुरू कर देता है।
लेकिन कुछ दुख ऐसे भी होते हैं जिन्हें इंसान भुला नहीं पाता और फिर वो वो जीना भी नहीं चाहता।
शिखा Deepak के साथ बहुत नॉर्मल होकर बात कर रही है, देखकर अच्छा लग रहा है।
इसीलिए तो उन्हें अकेला छोड़ा। अगर वो फिर से पहले की तरह सबके साथ घुल मिल सके, बातें कर सके, तो फिर शायद अविनाश को खोने का गम वो भूल पाए।
चलो।
हाँ चलो चलो।
अच्छा Deepak जी, आप पुनर्जन्म पर विश्वास करते हैं?
क्यों, क्या हुआ?
मुझे लगता है अविनाश ने कहीं ना कहीं फिर जन्म लिया होगा। मैं भी आत्महत्या करके अगर फिर जन्म लूं तो हम एक दूसरे से जरूर मिल जाएंगे।
देखिए, मैं इन सब बातों पे विश्वास नहीं करता, और अगर आपकी बात मान भी लूं तो फिर एक सवाल पूछूं?
पूछिए।
आपको पिछले जन्म की बातें याद हैं?
नहीं।
तो फिर अगले जन्म में इस जन्म की बातें कैसे याद रहेंगी? और वैसे भी ना आपका ये शरीर रहेगा और ना मन। आप लोग एक दूसरे को पहचानेंगे कैसे? और फिर मिलन होगा भी कैसे?
क्यों? आत्मा का मिलन होगा। आत्मा तो अमर है, सभी कहते हैं।
अगर आपकी बात मान भी लूं तो फिर एक बात मानेंगी, आत्मा की आंखें नहीं होती, दांत नहीं होते, जो दुख में आंखों से आंसू निकलेंगे, खुशी से दांत खिलखिला उठेंगे, और ना ही खुद को बयां करने का कोई तरीका होता है। इसलिए अगर आपकी आत्मा मिल भी जाए तो आप दोनों एक दूसरे से इजहार कैसे करेंगे?
आप तो जिंदगी को बहुत अलग नजरिए से देखते हैं।
आप भी इस तरह देखिए, सुकून मिलेगा, आपके दुख कम हो जाएंगे।
एक बात याद रखिएगा शिखा जी, कब्र खोद के अतीत को बाहर निकाल के जिया नहीं जाता। इसलिए अतीत की सारी बातों को भूल जाइए, क्योंकि जिंदा रहने के लिए आज को लेके ही जीना पड़ता है। शिखा जी,
आपकी बातें सुनकर सच में बहुत अच्छा लगता है। अविनाश भी इसी तरह की बातें करता था।
हेलो Deepak, मैंने आज सुबह उठते ही तुम्हें फोन किया था। सुना तुम बहुत सुबह ही निकल गए थे। कहाँ गए थे तुम?
यहाँ पे एक जंगल है, बहुत सुंदर, वही देखने गया था।
वाह, बहुत बढ़िया। मैं यहाँ डर के मारे मर रही हूँ और तुम वहाँ जंगलों में घूम रहे हो।
क्यों, ऐसा क्या हुआ? कोई बुरी खबर है?
नहीं, यहाँ तो सब कुछ ठीक है, अभी तक कोई खबर नहीं मिली। असल में कल रात को मैंने तुम्हारे बारे में एक बहुत बुरा सपना देखा। पुलिस ने तुम्हें अरेस्ट किया है और उसके बाद।
<laughs>
अरे ये क्या, तुम हंस रहे हो? अभी भी हंसी आ रही है तुम्हें? मैं तो हंसना भूल ही गई हूँ।
हंसी आ रही है क्योंकि तुम सपना देख के डर रही हो। आजकल मैं सच्चाई की बातों से डरता नहीं, जो होगा होगा। यहाँ आने के बाद मैं एक बात समझ चुका हूँ कि नसीब को बदलने की हिम्मत किसी में भी नहीं, और उस नसीब के चक्कर में न जाने कितनी ही जिंदगियां बर्बाद हो जाती हैं, है ना?
क्या बात है, अचानक फिलोसोफर कैसे बन गए?
अपने से भी दुखी इंसान से मिलने के बाद। बाय।
हे बाबा, ऐसे मूर्ति बन के क्यों खड़ी है? चल, ताई जी खाना खाने बुला रही हैं।
पता है रिया, Deepak ना फिलोसोफर बन गया है।
हम्म, अच्छा, पता है संजना, मुझे लगता है तू ना पागल हो गई है। <laughs> चल, ताई जी खाने बुला रही है, चल ना यार।
एक बात कह सकता हूँ?
कहिए।
आप तो बहुत अच्छा नाचती थी, क्या अब मन नहीं करता नाचने को?
पैरों की वो ताल अब मैं भूल चुकी हूँ।
बुरा मत मानिएगा, क्या अविनाश का गाना ही इन सब का कारण है?
सच में उसके गानों से मुझे प्रेरणा मिलती थी। वो कहता था।
इसका मतलब इस जीवन में आप अब नाचेंगी नहीं? सबके पास ये टैलेंट नहीं होता शिखा जी, आपके पास है। लेकिन अविनाश के मरने के साथ साथ आप इस गॉड गिफ्टेड टैलेंट को ऐसे ही बर्बाद कर देंगी।
मैं क्या करूं बोलिए, उसका गाना और मेरा नृत्य ऐसे अनोखे बंधन से जुड़े हैं कि एक के बिना दूसरे का कोई वजूद नहीं।
ये गलत सोच है आपकी। किसी के लिए कोई भी काम रुकता नहीं, किसी का हुनर खत्म नहीं हो जाता।
अगर आप चाहें किसी और के गाने पर भी आप नाच सकती हैं।
लेकिन अविनाश तो कहता था मेरे गाने के बिना तुम नाच नहीं सकती।
आपने कोशिश करके देखा है कभी? देखिए, हो सकता है मैं अविनाश के जैसा ना गा सकूं, लेकिन मुझे पूरा भरोसा है मेरे गाने पे भी आप नाच सकती हैं।
नहीं नहीं, मुझसे नहीं होगा, किसी कीमत पर नहीं, सच कह रही हूँ।
शिखा जी, शिखा जी सुनिए, कोशिश करके तो देखिए, जरूर होगा। ये आपकी अमानत है, इसे पहन के आप नाचती थी पहले, आपकी माँ ने मुझे दिया है। पहनिए, उसके बाद देखिएगा जरूर नाच पाएंगी।
नहीं नहीं, मुझसे नहीं होगा, कह दिया तो नहीं होगा।
बजाओ तुम फिर से घुंघरू छम छम, जिंदगी मुस्कुराएगी फिर से, नाचेगा मन का मयूर, नाचेगा मन का मयूर। बजाओ तुम फिर से घुंघरू छम छम, जिंदगी मुस्कुराएगी फिर से, नाचेगा मन का मयूर, नाचेगा मन का मयूर।
याद रखना, मैं अब नाचूंगी ही नहीं, देखूंगी तुम कैसे गाते हो।
फिर बुद्धू जैसी बात कर रही हो। अरे अगर मैं नहीं गाऊंगा तो तुम नाचोगी कैसे? हाँ
देख रहे हैं ना पापा।
नाचो फिर तुम ऐसे नाचो, झर झर झरना जैसे नाचे। नाचो फिर तुम ऐसे नाचो, झर झर झरना जैसे नाचे। नाचो नाचो जैसे नाचे, नाचो नाचो जैसे नाचे, पल के नैनों की नाचेगा मन का मयूर, नाचेगा मन का मयूर।
बजाओ तुम फिर से घुंघरू छम छम, जिंदगी मुस्कुराएगी फिर से, नाचेगा मन का मयूर, नाचेगा मन का मयूर। नाचो फिर से ऐसे नाचो सागर की लहरों की तरह, नाचो फिर से ऐसे नाचो सागर की लहरों की तरह, नाचो नाचो जैसे नाचे, नाचो नाचो जैसे नाचे काल नागिनी, नाचेगा मन का मयूर, नाचेगा मन का मयूर। बजाओ तुम फिर से घुंघरू छम छम, जिंदगी मुस्कुराएगी फिर से, नाचेगा मन का मयूर, नाचेगा मन का मयूर।
हम तुम्हारे बहुत एहसानमंद हैं बेटे, तुम्हारी वजह से शिखा फिर से पहले की तरह अपनी जिंदगी में वापस जाने लगी है।
सच में बहुत अच्छा नाचती हैं, और देखिएगा इसी नाच की वजह से शिखा जी फिर से पहले जैसी हो जाएंगी।
शहर लौटकर अगर तुम उसके साथ ऐसे ही बात करते रहो तो फिर देखना वो फिर पहले जैसे ही हो जाएगी।
लेकिन मैं जानता नहीं मैं कब लौटूंगा या फिर लौट पाऊंगा कि नहीं।
मतलब तुम तो यहाँ घूमने आए थे, जब जी चाहे वापस जा सकते हो।
अब वो हो सकता है, लेकिन एक्चुअली यही वो एक्चुअली में ऐसा है कि
दीपक, आज रात का डिनर आप हमारे साथ कीजिए ना, बहुत दिनों से नहीं बनाया। आज रात का डिनर मैं बनाऊंगी।
आपको खाना बनाना भी आता है?
बहुत अच्छा बनाती है।
खास करके चिकन।
ऐसी बात है तब मैं मना नहीं कर सकता, क्योंकि चिकन मुझे बहुत पसंद है, क्योंकि होटल का जो खाना है।
<laughs>
तो फिर चले आइए डिनर पर, जल्दी आइएगा। पापा, अब जरा बाजार से चिकन ले आइएगा।
अभी ले आता हूँ। चलो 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 दीपक, तुम बिल्कुल भी देर मत करना।
हाँ हाँ चलो चलो।
संजना, संजना, आ, ये रही। संजना, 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 हे संजना।
हाँ
अरे बाप रे, कहाँ खोई है?
बोल।
तेरे कॉलेज का एक लड़का आया है, पूरे शरीर में बैंडेजेस बंधे हुए हैं, एकदम कार्टून लग रहा है।
हमारे कॉलेज का
यही कह रहा है,
दिखने में कैसा है?
एकदम शक्ति कपूर की तरह।
टोटा तुम?
<laughs> एकदम सही गेस किया था। मुझे बेवकूफ बनाना इतना आसान नहीं है। मुझे पहले ही लगा था कि ये वही विलन है, टोटा।
आ, चुप कर तू।
<laughs>
संजना, मैं तुमसे माफी मांगने आया हूँ। सच में उस दिन मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई थी। कबाब में हड्डी बनना ठीक नहीं होता। I am sorry.
आ, पर हम लोगों को लगा था कि तुम।
मर गया हूँ, यही ना?
हाँ, इसलिए तो हीरो शहर से बाहर है।
इसका मतलब?
सब बताती हूँ, पहले तुम अपने बारे में बताओ।
मैं तो उस भूतिया घर के छत से गिर के बेहोश हो गया था। सारी रात वहीं बेहोश पड़ा हुआ था। नसीब अच्छा था कि सांप बिच्छू ने नहीं काटा मुझे। सुबह सुबह कुछ बच्चे खेलने आए थे तो उनकी नज़र मुझ पर पड़ी। आसपास में उन्होंने जाकर बताया। आसपास के लोगों ने मुझे उठाकर हॉस्पिटल में एडमिट करा दिया। होश आते ही मैंने उन्हें अपने घर का नंबर दिया। मम्मी पापा को खबर दी गई। मम्मी पापा ने शहर के एक अच्छे हॉस्पिटल में भर्ती करवा दिया। कल ही छुट्टी मिली मुझे।
घर वालों से क्या कहा?
<laughs> ऑब्वियसली झूठ बोला। उन लोगों से मैंने कहा कि मैं अकेले घूमने गया था और छत के ऊपर मैं खड़ा था और पैर फिसल के मैं गिर गया।
My God!
Sanjana, villain एक बार बदमाशी करने के बाद हीरोइन के घर आकर जब माफी मांगता है तब समझ लेना जरूर उसका कोई मतलब है, फिर कोई प्लान बनाकर आया है।
हाँ बिल्कुल, लेकिन ये सब बॉलीवुड में होता है। शक्ति कपूर, गुलशन ग्रोवर, ये लोग नहीं बदलते, लेकिन टॉलीवुड की फिल्मों में ऐसा नहीं होता है। यहाँ विलन हीरो हीरोइन की शादी भी करवा देता है। प्रकाश राज, राणा दग्गुबाती, मैंने देखा है इन्हें फिल्मों में। इसके अलावा मैं एक शरीफ घर का लड़का हूँ। बहकावे में आकर मैंने गलत कदम उठा लिया था। I am really sorry, मुझे माफ कर दो प्लीज।
अरे नहीं नहीं, ठीक है, तुम इसकी बात मत सुनो। ये हर चीज में बॉलीवुड स्टोरी ढूंढती है, लेकिन रिया को नहीं पता हमारे शहर के लड़के कितने अलग हैं।
ओ, इसका मतलब यही है रिया। हेलो,
हाय, चाय पियेंगे?
सच में डैडी, टोटा जिंदा है? ओह my God.
हाँ रे, वो खुद संजना के पास आया था ये कहने के लिए, और उसने अपने आप को पूरी तरह से बदल भी लिया है। अपनी गलती के लिए उसने संजना से माफी भी मांगी है। एनीवे, तू आज रात की ट्रेन से वापस आ जा।
आप लोग सब कैसे हैं?
अरे हम लोग अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। तू जल्दी से बस वापस आ जा, ओके?
ओके।
<laughs> क्या तुम्हारा बेटा वापस आ रहा है?
भगवान का शुक्र है, इतने दिन में शांति मिली। जय माँ, जय माँ।
<laughs> क्यों संजना, अब तो खुश हो?
शिखा, चिकन मैं बना दूं? सारी तैयारी हो गई है।
नहीं नहीं माँ, वो मैं बनाऊंगी। सुबह तो बात हो गई थी ना।
तुम बैठ के पापा से बातें करो तो।
पापा, आप माँ के साथ बातें कीजिए।
ठीक है ठीक है। शिखा फिर से सपने देख रही है Deepak को लेके।
आए भी हो जल्दबाजी में और जा भी रहे हो जल्दबाजी में। अरे मामला क्या है बोलो तो।
मामला बहुत इंटरेस्टिंग है जगत जी।
हम्म।
अभी बोलने गया तो ट्रेन मिस हो जाएगी।
<laughs>
शादी के बाद जब यहाँ हनीमून मनाने आऊंगा तब जरूर बताऊंगा।
सच में अपनी बीवी को लेकर आओगे तो?
जरूर।
वाह, सुनकर बहुत खुशी हुई, समझे? ये लो, लेकिन आने से पहले मुझे बताना जरूर, समझे? तो फिर मैं तुम्हें वो जुड़वा रूम दूंगा।
जुड़वा रूम मतलब?
मतलब उस रूम से हनीमून मनाकर लौटोगे तो तुम्हारे जुड़वा बच्चे पैदा होंगे।
जगत जी आप भी ना।
मजाक नहीं कर रहा हूँ, सच कह रहा हूँ। जिन लोगों ने उस रूम में हनीमून मनाया है, हर किसी को जुड़वा बच्चा पैदा हुए हैं। उन्होंने चिट्ठी लिखकर मुझे बताया है, माँ कसम।
ओह चिट्ठी, अच्छा हुआ आपने याद दिला दिया। ए शिबू सुन इधर, तुझे एक काम दे रहा हूँ।
जी,
उस पहाड़ के पीछे जो कॉटेज है, बसंत कॉटेज, ये चिट्ठी वहां जाके पहुंचा दे।
हाँ, हाँ, अच्छा, हाँ, बिल्कुल।
आज रात को ही शिखा जी के हाथ में देना, भूलेगा नहीं ना?
<laughs>
आ, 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 और ये तेरी बख्शीश।
ओ <laughs> है।
<laughs> चल चल, चलता हूँ जगत जी।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है, पर ध्यान से जाना। आते हैं और चले जाते हैं, जाने दो, पर जाते वक्त इतनी तकलीफ क्यों होती है?
हम्म, बाप रे, बसंत कॉटेज। हम्म, कौन साला जाएगा इतनी दूर चिट्ठी देने? भाग साला। हम्म, आ, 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 उससे अच्छा इस पैसे से माल खरीद कर दिन भर फूकता रहूंगा। <laughs> शिखा देवी जिंदाबाद।
शिखा आजा बेटा, खा ले, बहुत रात हो गई है। Deepak अब शायद नहीं आएगा।
पता नहीं क्या हुआ, सुबह ही कहा शाम को आऊंगा। भूलना तो नहीं चाहिए था। एक फोन भी तो नहीं है जो उसकी खबर लूं।
उसकी तबीयत तो नहीं खराब हो गई कहीं? जाकर एक बार होटल में खबर लो ना।
कोई जरूरत नहीं है, इतना परेशान क्यों हो रही हो माँ? चलो खा लो। रुको मैं देती हूँ। खा के बताइए मैंने कैसा चिकन बनाया है।
खाना तो तूने अच्छा ही बनाया है, खुशबू से ही पता चल रहा है।
पापा, ये आप कैसा चिकन लाए हैं? ठीक से पका भी नहीं है, ये मैं नहीं खा पाऊंगी।
शिखा, शिखा सुन ना बेटी, चिकन नहीं खाएगी तो कुछ और खा ले। इस तरह से बिना खाए भूखे पेट मत सो बेटा।
आप लोग खाइए। और सुनिए पापा, कोई जरूरत नहीं है Deepak की खबर लेने की। हमें क्या हन पड़ी है कि हम लोगों को बुला बुला कर उनसे दोस्ती करें और उनकी खबर लेते रहें और उनके लिए उनकी पसंद का इतना सारा खाना बनाए।
शिखा सुन, ये क्या, तुम क्यों उठ रहे हो? तुम तो खा लो।
वंदना, मुझे ऐसा लग रहा है ये चिकन शायद सचमुच अच्छा नहीं था, इसलिए शिखा के इतने अच्छे से पकाने के बावजूद खाना अच्छा नहीं बना। और वैसे भी एक रात अगर इंसान ना खाए तो मर नहीं जाता, इसलिए कभी कभी भूखा रहना चाहिए, इससे सेहत भी अच्छी रहती है। पर तुम खा लो।
वाह, बाप बेटी बिना खाए चले गए और मैं यहाँ अकेले बैठ बैठ कर खाऊं। कहने में शर्म भी नहीं लगती है। मैं क्या कोई इंसान नहीं हूँ? शाम से इतनी तैयारी सब बेकार हो गई।
Deepak तो कल रात को ही वापस चला गया।
क्या मतलब? कुछ कह के नहीं गया क्या?
हाँ, कह के गया है। हुँ? उसने कहा है शादी के बाद हनीमून मनाने यहीं आएगा, इसी होटल में रहेगा। मैं उसे जुड़वा रूम दूंगा, यह भी मैंने उसे बता दिया। हुँ?
शादी के बाद यहां आएगा,
हुँ।
लेकिन शादी किससे करेगा?
ये मैं कैसे कह सकता हूँ बोलिए? शादी तो वो करेगा <laughs> मैं नहीं। इसीलिए जरूरी फोन मिलते ही वो फौरन चला गया। शायद शादी की तारीख भी तय हो गई है, इसलिए इतनी हड़बड़ी है, समझे?
तेरे संग नाचेंगे हम, गाएंगे और सनम,
किसी से ना डरेंगे हम अब तो सनम।
तेरे संग नाचेंगे हम, गाएंगे और सनम,
किसी से ना डरेंगे हम अब तो सनम।
आओ ना पास मेरे यारा, आओ मिलके जरा,
मस्ती में आज गाए चलो तुरु तु तरा रा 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 रा।
हाय तेरे संग नाचेंगे हम, गाएंगे और सनम,
किसी से ना डरेंगे हम अब तो सनम।
आओ ना पास मेरे यारा, आओ मिलके जरा,
मस्ती में आज गाए चलो तुरु तु तरा रा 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 रा।
हे तेरे संग नाचेंगे हम, गाएंगे और सनम,
किसी से ना डरेंगे हम अब तो सनम।
चोरी चोरी आगे तूने दिल को चुराया, तूने कैसा ये जादू किया, धीरे धीरे पास आके आंखों से मिला के आंखें मेरा ये दिल ले लिया।
हाँ प्यार के ये दो पल लौटेंगे ना ये कल, प्यार के नशे में आओ डूब जाए हम।
चोरी चोरी आके तूने दिल को चुराया, तूने कैसा ये जादू किया।
प्यार के ये दो पल लौटेंगे ना ये कल, प्यार के नशे में आओ डूब जाए हम। आओ पास मेरे और पास मेरे, हाँ।
धीरे धीरे हौले हौले तेरे लिए दिल डोले, तेरे लिए जाने जा, तेज तेज सांसें चले पल पल दिल जले, तेरे बिना जाने जा।
हो तुम भी जवान मैं भी जवान, प्यार के ये दो पल मिलेंगे कहाँ।
धीरे धीरे हौले हौले तेरे लिए दिल डोले, तेरे लिए जाने जा,
तुम भी जवान हम भी जवान, प्यार के ये दो पल मिलेंगे कहाँ। आओ पास मेरे और पास मेरे, आ,
तेरे संग नाचेंगे हम गाएंगे और सनम,
किसी से ना डरेंगे हम अब तो सनम।
आओ ना पास मेरे यारा आओ मिलके जरा,
मस्ती में आज गाए चलो तुरु तुरु।
तेरे संग नाचेंगे हम गाएंगे और सनम,
किसी से ना डरेंगे हम अब तो सनम।
हे तेरे संग नाचेंगे हम गाएंगे और सनम।
किसी से ना डरेंगे हम अब तो सनम।
आइए भैया, ये आपसे मिलने आए हैं।
हम्म, अरे आप कब लौटे नेतरहाट से?
आज ही। तुम अचानक बिना बताए चले आए, इसलिए तुम्हारी खबर लेने चला आया। तुम उस दिन हमारे घर आने वाले थे, हमने बहुत देर तक इंतजार किया तुम्हारा। शिखा ने अपने हाथों से खाना बनाया था, लेकिन तुम नहीं आए।
हाँ, लेकिन मैंने तो आप लोगों के लिए चिट्ठी भेज दी थी।
चिट्ठी?
हाँ।
लेकिन हमें तो कोई चिट्ठी नहीं मिली बेटा।
ये क्या, शिबू नाम के एक लड़के को देकर आया था।
लेकिन हमें चिट्ठी नहीं मिली बेटा। खैर, पर तुम ऐसे बिना बताए चले क्यों आए?
<laughs> और मत पूछिए। आइए आइए, वो एक मजेदार किस्सा है। बैठिए बैठिए बैठिए। एक्चुअली मैं एक मर्डर के केस में फंस गया था।
Murder case?
हाँ हाँ।
मतलब?
एक्चुअली वो सब झूठ था। मेरे कॉलेज का एक लड़का मुझसे मार खा के बेहोश हो गया था। मुझे लगा था कि वो मर गया है। खैर जो भी हो, सच जानने के बाद डैड ने फोन करके कहा कि तुरंत चले आओ, तो चला आया। चाय पियेंगे?
नहीं बेटा, आज मुझे थोड़ी जल्दी है। खैर, तुम हमारे घर कब आ रहे हो बताओ, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है।
आऊंगा, कल या परसों जरूर आऊंगा।
ठीक है ठीक है ठीक है।
संजना, संजना।
क्या हुआ माँ?
ए संजना, मुंबई की तरह तुम्हारे यहाँ भी अखबारों में बहुत स्कैंडल्स छपते हैं।
तू रुक तो, ये अंगूठी देख।
वाह, बहुत सुंदर है।
ये अंगूठी Deepak के जन्मदिन पर सुभाष बाबू जब तुम दोनों की शादी की डेट अनाउंस करेंगे तब तू इसे Deepak को पहना देना।
ए, पता है बॉलीवुड फिल्मों में भी ऐसे ही होता है। शादी पक्की हो जाने पर हीरो हीरोइन एक दूसरे को अंगूठी पहनाते हैं।
फिर बॉलीवुड की कहानी।
Sorry sorry. <laughs> अच्छा संजना, Deepak के बर्थडे पर तुम दोनों गाना गाओगे ना?
बोल।
डुएट सॉन्ग, पियानो बजाकर।
मतलब बॉलीवुड मूवी की तरह?
हम्म,
पर ऐसा नजारा तो आमतौर पे देखा जाता है, और एक हीरो या तो और एक हीरोइन रहती है। मतलब वो ट्रायंगल लव स्टोरी।
हाँ।
लेकिन यहाँ पर तो ऐसा कुछ भी नहीं है।
हम्म, अच्छा, अगर कहानी में एक और हीरोइन आ जाए तो क्या होगा?
फिर से?
आ!
ओ Deepak, आओ आओ अंदर आओ।
आओ आओ Deepak आओ। कैसे हो बेटा?
अच्छा हूँ, आपने बुलाया था।
<laughs> आ, आ, म, मतलब Deepak, आ, म, मुझे तुमसे एक बात कहनी है। तुम वादा करो तुम मना नहीं करोगे।
नहीं मतलब,
सुनो ना, अंदर चलो ना, ठीक से बैठकर बात करना।
नहीं नहीं, शिखा है वहां पे, मैं बात यही निपटा लेना चाहता हूं। तो वादा करो Deepak.
लेकिन आप कहना क्या चाहते हैं, मैं कुछ समझ नहीं पा रहा।
देखो बेटा, तुमने शिखा को एक नई जिंदगी दी है। शिखा भी नए सिरे से जिंदगी शुरू करना चाहती है। तुम उसके सपने को तोड़ मत देना बेटा,
तुम उससे शादी कर लो।
शादी?
तुमने अगर मना कर दिया तो शिखा को बचाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। ये चोट वो एकदम सहन नहीं कर पाएगी।
वरना उसे खुदकुशी करने से कोई नहीं रोक पाएगा।
नहीं नहीं, देखिए ये आपकी गलतफहमी है।
अरे Deepak, कब आए?
बस अभी।
पापा से मैंने सुना कि आप उस दिन क्यों नहीं आ पाए थे। समझ गई कि आपका कोई कसूर नहीं, इसीलिए इस बार माफ कर दिया।
<laughs> उस दिन शिखा ने बहुत अच्छा खाना बनाया था, खास करके वो चिकन करी।
Thank you.
पापा, बिना खाए पता चला आपको।
ओह, उस दिन तो हम लोगों ने खाया ही नहीं था।
क्यों खाए क्यों नहीं?
नाराजगी वो क्या है ना, हम हिंदुस्तानियों को गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता है। हर कोई यहाँ पे एक दूसरे से नाराज है। बच्चे माँ बाप से, माँ बाप बच्चों से, पति अपनी पत्नी से। दरअसल हम हिंदुस्तानी बहुत भावुक होते हैं ना।
सही कहा आपने।
Deepak, क्या मेरे साथ बाहर चलेंगे? मुझे कुछ खरीदारी करनी है।
जाओ ना बेटा, घूम कर आओ, ये अकेले जाएगी।
आ, ठीक है।
आंटी, Deepak कहाँ है?
संजना आओ आओ, Deepak तो निकल गया है बेटा। मैंने तो सोचा तुम्हारे यहाँ गया है।
ओह, मैंने सोचा था उसके साथ बाहर जाऊंगी, थोड़ी बहुत शॉपिंग करनी थी। और माँ ने कहा ये अंगूठी उसकी उंगली में फिट होती है कि नहीं देखने के लिए।
वाह, बहुत सुंदर। इसकी क्या जरूरत थी, ठीक ही होगी। तुम एक काम करो, ऊपर के कमरे में जाकर इंतजार करो, वो अभी आ जाएगा।
देखिए दीदी,
पसंद कीजिए।
मैं मैं क्यों पसंद करूं?
वो आप माँ से कहिए, माँ ने कहा है मैं खरीद रही हूँ आपके लिए।
मेरे लिए?
अरे Deepak तू, what a pleasant surprise.
नमस्ते सर।
अरे तू यहाँ पे?
क्या खरीदेगा बोल, ये तो मेरी ही दुकान है।
वाकई? मैं कुछ नहीं खरीदूंगा, वो खरीदेंगी।
मैंने तो इन्हें नहीं पहचाना।
इनका नाम शिखा बोस है, रविंद्र भारती की स्टूडेंट है, बहुत अच्छा डांस करती है।
हम्म हम्म हम्म
मैं इनसे नेतारहाट में मिला था। और शिखा, ये है टोटा चौधरी, मेरा क्लासमेट।
हेलो,
हाय, क्या लेंगी बोलिए, डिस्काउंट मिल जाएगा। Deepak अगर साथ में है, तीन ठंडा लाइए तो।
अंगूठी लेनी है
मेजरमेंट मतलब किस उंगली के लिए?
Deepak के लिए।
किस तरह की अंगूठी चाहिए, पत्थर बैठा हुआ या प्लेन?
एंगेजमेंट रिंग जैसी होती है वही।
एंगेजमेंट।
मैं एक मुसीबत में फंस गया डैड, और समझ नहीं आ रहा क्या करूं।
मुसीबत?
कैसी मुसीबत? क्या हुआ बेटा, बता, हमें बता, रो क्यों रहा है?
माँ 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 मैं मैं, मैं संजना से शादी नहीं कर पाऊंगा माँ। कल मेरे जन्मदिन पर हमारी शादी की डेट की अनाउंसमेंट मत कीजिएगा।
ये क्या? क्यों?
क्या कह रहा है तू? सब कुछ ठीक हो गया है, सबको बता दिया है हमने। अब ये सब कैसे कैंसिल करेंगे? और फिर और फिर इसका कारण क्या है? तुझे क्या संजना पर विश्वास नहीं है, या फिर उसके साथ ऐसा कुछ हुआ है जिसके लिए तू उससे शादी नहीं करना चाहता है?
नहीं डैडी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। संजना मुझसे बहुत प्यार करती है, उसका कोई कसूर नहीं है। एक्चुअली नेतारहाट में मेरे साथ एक ऐसा हादसा हो गया कि
हादसा?
कैसा हादसा Deepak? बता, मुझे बता।
वहां पे शिखा नाम की एक लड़की को मैंने खुदकुशी करने से बचाया था। कुछ महीने पहले उसका होने वाला पति शादी के दिन ही एक्सीडेंट में मारा गया। इसलिए एक इंसानियत के खातिर एक इंसान को जितनी हमदर्दी दिखानी चाहिए थी सिर्फ उतनी ही दिखाई थी मैंने। लेकिन शिखा उस हमदर्दी को प्यार समझकर मेरे साथ एक नई जिंदगी की शुरुआत करना चाहती है। अब उसके माता पिता, यहाँ तक कि शिखा को भी उम्मीद है कि मैं ही उससे शादी करूंगा।
What nonsense! उम्मीद करने से ही हो गया। You just refuse them.
तेरे बचपन में ही हमने तय कर लिया था कि संजना से ही तेरी शादी होगी। मैंने और धीरज ने तुम्हारी शादी के लिए कितने सपने देखे हैं। तुम दोनों एक साथ बड़े हुए हो, तुम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हो, जानते हो, समझते हो।
तूने उन लोगों को ये सब नहीं बताया?
बहुत बार कोशिश की है मैंने माँ, पर बता नहीं पाया।
अब बोल दे।
हाँ,
ये पॉसिबल नहीं है डैड। अब ऐसा करने से शिखा को बचाना मुश्किल हो जाएगा, उसे बहुत तकलीफ होगी। वो जिस मानसिक हालत में है वो ज़रूर खुदकुशी कर लेगी और उसके लिए मैं अपने आप को कभी माफ़ नहीं कर पाऊंगा।
उसके पिता का नाम क्या है, कहाँ रहते हैं, बता मुझे। मैं खुद जाकर उनसे बात करूंगा, मैं उन्हें समझा कर कहूंगा।
कोई फायदा नहीं होगा डैड, उसके पापा भी कुछ नहीं कर सकते। उन लोगों ने मुझसे ज़बरदस्ती नहीं की, ये शिखा की मन की बात है।
आ,
ठीक है, मैं शिखा से बात करूंगी, मैं उसे समझाऊंगी।
माँ उससे कुछ नहीं होगा माँ, जो कहूंगा मैं कहूंगा माँ, बाद में। डैडी डैडी फिलहाल मेरी और संजना की शादी की डेट फिक्स मत करिए प्लीज।
नहीं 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 Deepak, संजना के साथ हम ना इंसाफी नहीं कर सकते। उसे तू क्या कहकर समझाएगा? उसने तो कोई गलती नहीं की।
अगर तू उसे मना कर देगा तो उसकी जिंदगी भी तो बर्बाद हो जाएगी ना, वो भी तो आत्महत्या कर सकती है ना।
हाँ।
बचपन से तुझको लेकर उसने कितने ही सपने देखे हैं, उसके वो सारे सपने तू कैसे तोड़ सकता है Deepak?
नहीं नहीं नहीं, हम लोग संजना के साथ ऐसा हरगिज नहीं कर सकते। तुम दोनों की शादी की तारीख कल मुझे अनाउंस करनी ही पड़ेगी। और फिर तूने तो अपने जन्मदिन पर शिखा को इनवाइट भी नहीं किया, तो फिर
नहीं
तो फिर चिंता की क्या बात है? वो जब आ ही नहीं रही है तो उसे पता कहाँ से चलेगा कि तेरी और संजना की शादी तय हो गई है।
हाँ।
उसके बाद हम लोग सब लोग जाएंगे, उसे समझाएंगे, वो जरूर समझेगी। एक लड़की होकर दूसरी लड़की की जिंदगी कभी बर्बाद नहीं कर सकती है। और सुन, संजना को इस बारे में अभी तो कुछ मत बताना, उस बेचारी को बहुत दुख होगा। कल का प्रोग्राम अच्छे से बीत जाने दे, उसके बाद हम लोग इस बारे में सोचेंगे, ठीक है?
चल साथ में खाते हैं, आ।
चल।
टोटा जी यहाँ है क्या?
नहीं, वो तो रोज नहीं आते हैं। बोलिए क्या बात है?
कल ये अंगूठी मैं ले गई थी, लेकिन अब इसके बदले कोई और अंगूठी चाहिए।
अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ ठीक है, मैं अभी आपको दिखाता हूँ।
अरे अंकल जी, टोटा कहाँ है? बुलाइए उसे, मजा दिखाती हूँ। दोस्त होकर दोस्त को लूटता है।
क्यों, क्या हुआ? मुझे बोलिए ना। टोटा भैया आज नहीं आएंगे।
ओह, देखिए ना, ये अंगूठी माँ लेकर गई थी, ये पत्थर खुल गया है, आप कुछ कीजिए।
ओ ये बात है, इसे मैं अभी लगा देता हूँ।
वाह, ये अंगूठी तो बहुत सुंदर है। शायद ये एंगेजमेंट रिंग है।
हाँ,
दीजिए, इसमें मैं पत्थर लगा देता हूँ।
मेरे लिए भी एक पसंद कीजिए ना। आपकी पसंद बहुत अच्छी है, आपकी अंगूठी देखकर ही समझ गई।
लेकिन ये अंगूठी मैंने नहीं, मेरी माँ ने खरीदी थी। पर इस तरह की अंगूठी लड़कों पर अच्छी लगती है, ये आप ले सकती हैं। हालांकि मुझे उंगली की साइज नहीं पता।
बहुत सुंदर है ये, शायद फिट आ जाएगी।
सच में बहुत सुंदर है।
<laughs> लीजिए, हो गया। ये अंगूठी अब नहीं खुलेगी, पत्थर भी नहीं खुलेगा, जिसकी उंगली में पहनाएंगे उसकी उंगली से भी नहीं खुलेगी। <laughs>
अरे साइज तो दोनों की एक ही है। आपके फियांसे बहुत हैंडसम है क्या?
हाँ, लेकिन उससे साइज का क्या लेना देना।
<laughs> सब हैंडसम लड़कों की उंगली की साइज एक ही होती है। मेरे साथ जिसकी शादी होगी वो भी बहुत हैंडसम है।
ऐसी बात है तब तो आपकी पसंद की ही अंगूठी लेनी पड़ेगी। मुझे और कितना देना होगा?
दीजिए, मैं वजन करके देख लेता हूँ।
आपकी शादी कब है?
अभी भी वक्त है, पर आज Deepak के पापा Deepak की बर्थडे पार्टी में हमारी शादी की तारीख अनाउंस करने वाले हैं।
आपकी शादी जिनसे होने वाली है उनका नाम Deepak है?
हाँ हाँ, Deepak सिंह। चलती हूँ।
सुनिए, बुरा मत मानिएगा, एक बात पूछूं?
पूछिए।
आपके Deepak जी कुछ दिन पहले क्या नेतारहाट गए थे?
हाँ, आपको कैसे पता?
नहीं, मतलब मैं भी उस समय नेतारहाट गई थी अपने माँ बाप के साथ घूमने। वहां पर भी किसी Deepak से मेरी मुलाकात हुई थी, इसीलिए आपसे पूछा।
ओह अच्छा अच्छा। पता है, उसके नेतारहाट जाने का एक मजेदार किस्सा है।
कैसा किस्सा?
आप कहाँ रहती हैं? आइए ना, मैं छोड़ देती हूँ, बातें करते करते पहुँच जाएंगे। आइए। बहुत सुंदर जगह है, चलिए थोड़ी देर बैठते हैं।
ठीक है।
ड्राइवर, गाड़ी रोको। आइए। एक्चुअली मेरी बहन रिया उसी की बात सुनकर बॉलीवुड मूवी बनाने चली थी और इतनी बड़ी मुसीबत हो गई। उसके बाद Deepak नेतरहाट चला गया। फिर पता चला कि टोटा जिंदा है। उसने आकर मुझसे माफी भी मांगी। बैठिए ना।
सच में अजीब बात है, Deepak जी ने लेकिन वहां हम लोगों से कभी इस बारे में बात नहीं की। जो भी हो, उन्हें उनके जन्मदिन पर मेरी ओर से शुभकामनाएं दीजिएगा और आप दोनों का शादीशुदा जीवन सुखमय हो।
मैं यही प्रार्थना करूंगी।
ऐसे नहीं चलेगा। अगर किसी को जन्मदिन की शुभकामनाएं देनी है तो किसी के जरिए नहीं देनी चाहिए, खुद जाकर देनी चाहिए।
लेकिन मैं तो इनवाइटेड नहीं हूँ।
तो क्या हुआ? जब आपको पता चल गया कि आज Deepak का जन्मदिन है तो एक दोस्त होने के नाते आप खुद चलकर शुभकामनाएं दीजिए। और हम दोनों की जिंदगी सुखमय हो, ये भी आप तभी कहिएगा जब हमारी शादी की तारीख अनाउंस होगी, है ना?
लेकिन मैं तो उनका पता ही नहीं जानती।
उसकी जिम्मेदारी मेरी। अभी मैं आपका घर देख लेती हूँ, शाम को जाते वक्त लेकर जाऊंगी।
मेरा इस तरह वहां जाना शायद ठीक नहीं रहेगा।
ऐसा बिल्कुल नहीं है। और फिर मैं भी Deepak को सरप्राइज दूंगी, कहूंगी तुम्हारे नेतारहाट की एक दोस्त मेरे साथ आई है, वो भी चौंक जाएगा। उसके मम्मी पापा भी बहुत खुश होंगे। प्लीज।
लेकिन
नहीं, कोई लेकिन वेकिन नहीं, आपको जाना ही होगा। कुछ ही वक्त में आप भी मुझे बहुत अच्छी लगी, खास करके आपने मेरी पसंद की अंगूठी खरीदी आपके होने वाले पति के लिए। ये क्या छोटी बात है? आपकी शादी कब है?
बुरा मत मानना, मैं तुम कह रही हूँ। असल में मैंने उस वक्त तुमसे झूठ कहा था। उस अंगूठी को मैंने अपने लिए नहीं, मेरी बहन के होने वाले पति के लिए खरीदा था। मेरी जिससे शादी होने वाली थी वो अविनाश तो मुझे कब का छोड़कर चला गया। हमारी शादी के दिन ही एक कार एक्सीडेंट में उसकी मौत हो गई।
प्लीज मत रो, जो होना था वो तो हो गया। इंसान की जिंदगी में ऐसा बहुत कुछ होता है जो उसके हाथ में नहीं होता। सब विधि का विधान है। आज चलो Deepak के जन्मदिन पर, देखना तुम्हें अच्छा लगेगा। वहाँ कितने सारे लोग रहेंगे, सबके साथ तुम्हारी मुलाकात होगी। चलोगी ना?
चलूंगी।
ले आओ, यहाँ रखो।
और फिर हम लोग वहां से सीधा।
मीनाक्षी, संजना अभी तक नहीं आई?
वो किसी को लाने गई है, लगता है कोई सहेली है।
आओ।
कहा आप लोग जाओ, मैं आती हूँ।
अरे आओ ना।
ओ, अ, वो देखो संजना आ गई।
अच्छा, उन लोगों की तो आपके साथ आने की बात थी।
आओ, मैं सबसे मिलवाती हूँ।
आओ बेटी आओ।
ये है मेरे मम्मी पापा और ये Deepak के। आंटी, Deepak जब नेतरहाट में था तब इससे मुलाकात हुई थी। ये है शिखा, शिखा बोस।
तुम्हें इतनी देर क्यों हो गई?
अरे मैंने तो आपको बताया था इसे लाने जाऊंगी। आंटी, Deepak कहाँ है? दिखाई नहीं दे रहा है।
वो वो अभी तक तैयार नहीं हुआ है।
बाप रे, आपका बेटा तो लड़कियों से भी ज्यादा टाइम लेता है तैयार होने में।
ये क्या कह रही हो? जा तू जाकर ले आ। अरे मिसेस मेहरा।
शिखा, तुम यहीं रुको, मैं अभी आती हूँ।
बेटी, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है।
कहिए।
उधर चलो।
पार्टी मस्त है ना? हाँ टोटा।
शिखा, मैं कह रही थी कि मतलब की
अरे आप कैसी हैं?
ठीक हूँ। आज सुबह ही आपकी दुकान गई थी।
हाँ आई थी ना।
तुम लोग एक दूसरे को जानते हो? ठीक है, तुम लोग बातें करो। शिखा, आ, मैं तुमसे बाद में बात करती हूँ।
आपसे यहाँ मिलूंगा मैंने सोचा भी नहीं था। आपसे कुछ बात करनी थी।
जानती हूँ क्या कहेंगे। संजना से मैं मिल चुकी हूँ आज ही आपकी दुकान में।
कौन है ये लड़की?
इनका नाम शिखा है। दीपक के साथ मेरी दुकान में अंगूठी लेने के लिए आई थी।
Interesting.
Here comes the birthday boy. Many many happy returns of the day.
आइए आप लोग, अब दीपक केक काटेगा। Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Deepak. Happy birthday to you.
अरे शिखा, तुम वहाँ क्यों खड़ी हो? यहाँ आओ। दीपक केक काट रहा है। देखो दीपक, इनसे तुम्हारी नेतरहाट में मुलाकात हुई थी। शिखा बोस। क्यों पहचाना? क्या हुआ? केक काट के खड़े क्यों हो? सबको खिलाओ, मम्मी को, पापा को।
Thank you.
होने वाली पत्नी को।
केक खिलाने में इतना शर्मा क्यों रहे हो? बुद्धू, सब क्या सोचेंगे? खिलाओ मुझे।
हाँ हाँ।
जन्मदिन की बहुत शुभकामनाएं।
Thank you.
काफी अच्छी रही पार्टी। हाँ वो तो है। एक सेकेंड। हाँ ठीक है।
मुझे बहुत डर लग रहा है, संजना को कुछ समझ में तो नहीं आ रहा है।
क्या पता, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। शिखा अगर नहीं गई तो शादी की डेट भी अनाउंस नहीं कर पाऊंगा। तुम जरा उस तरफ मैनेज करो।
संजना, अब मैं चलती हूँ।
अरे ये क्या, केक खाओ।
मैं केक नहीं खाती।
लेकिन डिनर तो करके जाओगी ना?
हाँ, और ऊपर से अभी गाना शुरू होने वाला है।
हाँ, मैं और रिया नाचेंगे, बॉल डांस।
हाँ, बॉलीवुड की तरह।
एग्जैक्टली।
मजा आ जाएगा। तुम्हें भी गाना पड़ेगा प्लीज।
हाँ। <laughs> लेडीज एंड जेंटलमैन, अब गाना शुरू होगा। पहले Deepak जी गाएंगे, फिर शिखा और उसके बाद संजना त्रिपाठी।
सारा दिन सारी रात, सारा दिन सारी रात, गर बोलूं तुझसे तुझसे ही प्यार करूं, सारा दिन सारी रात, गर बोलूं तुझसे तुझसे ही प्यार करूं, फिर भी न समझोगी तुम, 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 कितना तुझसे मैं प्यार करूं। सारा दिन सारी रात, गर बोलूं तुझसे तुझसे ही प्यार करूं।
समझो ना भूल गर अकेली यूं ही रहो, सागर की लहरों जैसे उठूं और गिरूं। समझो ना भूल गर अकेली यूं ही रहो, सागर की लहरों जैसे उठूं और गिरूं। यदि आए किसी पे प्यार, क्या है ये अपराध? फिर भी ना समझोगे तुम, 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 कितना तुझसे मैं प्यार करूं। सारा दिन सारी रात, गर बोलूं तुझसे तुझसे ही प्यार करूं। इस जीवन में ऐसा भी होता है, अनजाने को अपनाना भी होता है। इस जीवन में ऐसा भी होता है, अनजाने को अपनाना भी होता है। कर इससे दिल दुखे, क्या है ये अपराध। फिर भी ना समझोगे तुम, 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 कितना तुझसे मैं प्यार करूं। सारा दिन सारी रात, गर बोलूं तुझसे तुझसे ही प्यार करूं। सारा दिन सारी रात, गर बोलूं तुझसे तुझसे ही प्यार करूं।
क्या बात है, शिखा ऐसे चली क्यों गई?
उसे शायद यहाँ अच्छा नहीं लग रहा था। तूने देखा नहीं वो कैसे रो रही थी?
लेकिन उसके रोने का जरूर कोई कारण होगा।
हम्म, कुछ महीने पहले उसके होने वाले पति की शादी के दिन मौत हो गई एक एक्सीडेंट में।
लेडीज एंड जेंटलमैन, आज मेरे इकलौते बेटे Deepak के शुभ जन्मदिन पर मैं आप लोगों को एक खुशखबरी देना चाहता हूं। और खुशखबरी यह है कि मेरे प्रिय मित्र धीरज त्रिपाठी की बेटी संजना से मेरे बेटे Deepak का शुभ विवाह अगले महीने पांच तारीख को है।
कांग्रेचुलेशन।
हेलो
हेलो संजना, मैं टोटा बोल रहा हूँ।
हाँ टोटा, बोलो क्या बात है?
उस दिन Deepak के साथ शिखा मेरी दुकान में आई थी एक अंगूठी लेने के लिए। मैं तो हैरान हो गया, एंगेजमेंट रिंग खरीदी। मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा क्या बात है।
शिखा,
अरे संजना, तुम आओ आओ। अचानक से?
कल तुम Deepak की बर्थडे पार्टी से अचानक चली आई बिना किसी को कुछ बताए, इसीलिए मैं खबर लेने चली आई।
ऐसी कोई बात नहीं है, बस ऐसे ही।
हम्म, तुम अवॉइड कर रही हो।
नहीं, सच में कुछ नहीं। तुम बैठो, चाय पियोगी? रुको, मैं माँ से कहती हूँ।
आते वक्त आंटी जी से मुलाकात हुई, उन्होंने ही कहा तुम इस कमरे में हो, तभी मैंने कह दिया मुझे चाय नहीं पीनी।
ओह,
अब सब कुछ सच सच बताओ, ऐसे वहां से क्यों चली आई?
असल में पता है, वहाँ मैं खुद को बहुत अकेला महसूस कर रही थी। मतलब मैं किसी को जानती नहीं थी ना।
पर मैं तो वहां थी, उसके बावजूद।
रहने दो अब वो सब। अब बताओ तुम लोगों की शादी की तारीख कब की तय हुई?
फिफ्थ नवंबर। लेकिन पता है, मैंने तय किया है मैं मैं Deepak से शादी नहीं करूंगी।
ये क्या? लेकिन क्यों?
जब तुम मेरी दोस्त बन चुकी हो तब तुमसे कुछ नहीं छुपाऊंगी। एक्चुअली बात ऐसी है, मैंने मैंने कभी Deepak से प्यार नहीं किया और Deepak भी मुझसे प्यार नहीं करता है। लेकिन उसके पापा और मेरे पापा बचपन के दोस्त हैं, इसीलिए उन्होंने ही तय किया है कि हमारी शादी करवाएंगे। लेकिन हमारे बीच ऐसी कोई बात कभी थी ही नहीं।
तो फिर कल जो तुमने ज्वेलरी शॉप से अंगूठी ली, कहा Deepak से प्यार करती हो, जन्मदिन पर एंगेजमेंट रिंग दोगी।
सब झूठ था।
मतलब?
जैसे तुमने मुझसे झूठ कहा था, तुमसे जिसकी शादी होने वाली है उसके लिए ले रही हो, लेकिन बाद में पार्क में कहा वो सब झूठ था। बिल्कुल वैसे ही पहली मुलाकात में ही सबको सच नहीं बताया जाता, कुछ तो छुपाना ही पड़ता है।
नहीं नहीं संजना, मुझे विश्वास नहीं हो रहा, तुम झूठ कह रही हो। कल तुम्हारी बातों में, बर्ताव में, आंखों में, चेहरे पर Deepak के लिए जो कुछ देखा वो उससे बिना प्यार किए तो हो ही नहीं सकता।
गलत, तुमने गलत देखा है और इसीलिए अब मैं Deepak से कहने जा रही हूँ ताकि वो अपने पापा से बात करके हमारी शादी तोड़ दे।
नहीं नहीं संजना,
सच कह रही हूँ शिखा, मैं सच कह रही हूँ, और इसीलिए Deepak के पास जाने से पहले तुम्हें भी बताकर जा रही हूँ।
लेकिन मुझे क्यों?
ताकि तुम अपनी इस नई दोस्त को गलत ना समझो। जब तुम्हें पता चलेगा हम शादी नहीं कर रहे हैं तब तुम्हें अजीब ना लगे, इसीलिए बताने आई थी। मैं चलती हूँ।
सुनो, तुम आज Deepak को लेकर एक बार यहाँ आओगी?
क्यों?
मैं तुम दोनों को देखकर सही बताऊंगी कि तुम झूठ कह रही हो या सच। तुम कल नाटक कर रही थी या आज। बोलो, है हिम्मत? क्या चुप क्यों खड़ी हो? बोलो।
ठीक है, आऊंगी,
मेरी कसम खा के कहो, झूठ नहीं कहना, नहीं तो मैं मर जाऊंगी।
जरूर आऊंगी। और तुम्हारे सामने Deepak से कहूंगी कि मैं उससे प्यार नहीं करती, तो फिर विश्वास करोगी ना? चलती हूँ।
बॉलीवुड की मूवी के आइडिया को यहाँ लाने में बहुत प्रॉब्लम होती है। हाँ।
ठीक कह रहे हो, पर मैं
<laughs> पर क्या?
तू यहाँ क्या कर रही है?
आज मैं शाम की फ्लाइट से मुंबई जा रही हूँ, वही Deepak को बताने आई थी।
जा रही है? क्यों?
कितने दिन हो गए, अब वापस जाना होगा। और अगर सोच कर देखो तो मेरे रहने से ही यहाँ इतनी प्रॉब्लम्स हो रही है। देखा नहीं, तुम लोगों के इतने प्यारे रिश्ते में बॉलीवुड फिल्मों की आइडियाज डालकर कितनी गड़बड़ कर दी मैंने।
ठीक कहा तूने। हम अपने प्यार को पाने के लिए कभी भी एक दूसरे से मारपीट, खून खराबा नहीं करते हैं। हम लोग अपना प्यार साबित करते हैं कुर्बानी देकर, अपना गम जाहिर करते हैं आंसू बहाकर। Deepak, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है।
मैं भी तुम्हारे पास ही आ रहा था, तुमसे बात करनी थी। अचानक रिया मिल गई थी, इसीलिए रुक गया था।
नहीं, और नहीं रोकूंगी, तुम लोग बात करो, मैं चलती हूँ। मुझे तैयार होकर निकलना भी तो है। Wish you all the best. तुम लोगों की शादी में फिर आऊंगी। बाय।
बाय।
बाय। Deepak, मेरी एक बात मानोगे?
मैं भी तुमसे यही कहने वाला था। मेरी एक बात मानोगी?
हाँ बोलो ना।
मेरे साथ एक बार शिखा के घर चलोगी प्लीज? क्या तुम मेरे लिए एक झूठ बोल सकती हो कि हम शादी नहीं कर रहे? संजना, उसे खुदकुशी करने से रोकना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। क्या तुम जानती हो उसके साथ एक ऐसा हादसा हो गया है कि।
पता है, मुझे सब पता है Deepak. आज सुबह ही टोटा ने बताया कि तुम दोनों अंगूठी खरीदने गए थे और उसके बाद तुम्हारी माँ से बात करके बाकी बातें पता चल गई।
तब तुम घर में नहीं थे, इसीलिए मैं अकेले ही चली गई शिखा के घर। जो तुम कहना चाहते हो वो मैंने पहले ही कह दिया उसे।
Thank you, thank you Sanjana, तुम बहुत अच्छी हो।
अच्छे बुरे का पता नहीं, लेकिन एक लड़की होकर किसी लड़की को खुदकुशी करने कैसे दूं? उसके लिए चाहे जितनी भी तकलीफ मुझे सहनी पड़े, मुझे मंजूर है।
तुम अभी घर जाओ संजना, डैड ने काम दिया है, कर लेता हूँ। शाम को शिखा के घर जाऊंगा। ओके? चाचा जी, चाचा जी,
क्या बात है, तुम लोग।
चाचा जी, शिखा के बारे में मुझे सब कुछ पता है। शिखा को बचाना ही होगा। शिखा जिंदा रहे यही हम चाहते हैं। इसीलिए मैंने और Deepak ने तय किया है शिखा को झूठ कहेंगे
कि तुम और Deepak एक दूसरे से प्यार नहीं करते, इसलिए तुम लोग शादी नहीं करोगे। क्या तुम लोग शिखा की आंखों में धूल झोंक पाओगे? क्या वो इतनी बेवकूफ है? पता है, शिखा झूठ बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर पाती। उसे झूठ मत बोलना।
तब हम क्या करें, आप ही बताइए।
सच बोलोगे, जो सच है वही बोलोगे। इससे उससे बहुत खुशी होगी और दिल से तुम लोगों को शुभकामनाएं देगी।
लेकिन सच सुनकर उसे बहुत दुख पहुंचेगा और अगर वो दुख बर्दाश्त नहीं कर पाई।
नहीं नहीं, अब और क्या होगा, अब कोई डर नहीं है। इतनी दुख और तकलीफ सहते सहते मेरी बेटी पत्थर सी बन गई है। अब और कोई दुख उस पत्थर में खरोंच नहीं डाल पाएगा। तुम लोग जाओ, अंदर जाओ।
मेरी कसम खा के कहो, झूठ नहीं कहना, नहीं तो मैं मर जाऊंगी। मुझे लेकर सभी परेशान थे। मेरी जिंदगी एक अभिशाप थी। अविनाश चला गया, Deepak भी मेरी वजह से दुख झेल रहा था। तुम्हें भी मेरी वजह से कितना झूठ बोलना पड़ा, लेकिन अब और नहीं कहना होगा। तुम सभी को मुक्त करके मैं जा रही हूँ। तुम सबकी दया पर मैं जीना नहीं चाहती, इसीलिए अविनाश के पास जा रही हूँ, तुम सभी को छोड़कर हमेशा के लिए।
<laughs> मैंने तुमसे झूठ कहा था, मुझे माफ कर दो, माफ कर दो। मैंने तुमसे झूठ कहा, माफ कर दो मुझे, माफ कर दो मुझे।